हेलो दोस्तों स्वागत है आपका PLC learning point पर आज के इस वीडियो में हम देखेंगे auto manual process control के बारे में किसी process को automatic control करना या फिर manually उसको run करना है या फिर stop करना है उसके बारे में आज हम समझने वाले हैं और साथ ही साथ इसका पूरा detail हम समझेंगे कि timer के त्रूँ इसकी value हम HMI से कैसे control कर सकते ठीक है तो सबसे पहले हमको समझना यह है कि एक हमारे पास start का push button है उसको हम on करते हैं और on करने के बाद जो time हमने डाला हुआ रहे था यह 10 का मतलब होता है एक second ठीक है उस time के according सारी motors on होती है ठीक है तो यहाँ पर मैंने total 10 motor control करी हुई है पर सबसे पहले 10 नमबर motor off होती है और फिर sequence में एक नमबर सबसे लास्ट में ओफ होती है ठीक है ना इसके साथ ही साथ इसमें एक program और हमको यह बनाना है कि यदि सारी motors on है या फिर cycle हमारी on है और उसके बाद बीच में से यदि कोई emergency press कर देता है मतलब cycle on हो रही है या फिर cycle on है तब यदि किसी emergency को कोई press कर देता है तो उस emergency के बाद से लेकर उसकी जो सारी motor से वो off हो जाएगी देखिए यहाँ पर मैं यदि इसको off करता हूँ तो यह सारी motors off हो गई है ठीक है और यह motor off होने के बाद यहाँ पर एक alarm generate हो जाता है ठीक है तो यह emergency को जब मैं release करूँगा तो यह cycle automatically control तो यह cycle automatically run नहीं होनी चीए ठीक है यह run कब होगी जब मैं इस alarm को reset करूँगा तब यह cycle resume हो जाएगे ठीक है तो यह देखिए मैं एक बार इसको reset करता हूँ तो फिर यह cycle यहाँ से resume होती है ना तो हमको यह सारी चीज़ें इसके अंदर डालनी है यदि देखिए मैं यहाँ पर off करता हूँ तो इसके बाद की सिर्फ motor यह जो है motor off होती है ना और फिर से उसको मैं cycle resume करूँगा तो यह यहाँ से motor चालू होती है ठीक है यदि मैं एक number की emergency को press करूँगा तो फिर यह एक number के साथ साथ में सारी motor बंद हो जाती है ठीक है और फिर इस emergency को release करने के बाद alarm को हमाई से में reset करूँगा तो फिर से यह cycle जो ओन हो जाई है अब यह on क्यों नहीं हुए क्योंकि एक number ही बन थी तो हमको यहाँ पर auto cycle को start करना पड़ेगा ठीक है और auto cycle को start करते हम तो यहाँ पर सारी motor जो time डाला हुआ होता है उसके according on off होती है ठीक है तो यदि मैं 10 की जगे यहाँ पर इसे 5 डालूँगा तो आप देखोगे तो यह auto stop करता हूँ तो आप देखो कि यह जल्दी जल्दी off हो रही देखिए ठीक है यदि यहाँ पर मैं 50 डालूँगा तो फिर यह 5 सेकंड में off होगी है या फिर 5 सेकंड में on होगी ठीक है on और off दोनों के लिए हमको delay same रखना है और बीच में से यदि कोई emergency को press कर देता है तो फिर वो off हो जाती है ठीक है और उसके बाद की ही सिर्फ off होती है cycle को on करना है तो वो cycle resume वहीं से होगी जहां से हमने emergency प्रेस किया था ठीक है तो यह पूरा इस प्रोग्राम है और इसके अलावा और भी कुछ इसमें बहुत सारी चीज़ें है जैसे यदि हमको manual किसी motor को चला थाना है मानलो मैं एक number को चला तो यह एक number चलनी चाहीए ठीक है को यह चलने के बाद यह manually मैं इसको off करता हूं तो यह off हो जानी कि ठीक है ठीक है न सबादीगे मैं आटो बटन मोटर को डबाता हूं और सारी と on होती है ठीक है और ये वाली main emergency है मतलब यदि main panel की emergency को हम press करते हैं तो यहाँ पर सारी motor एक साथ में बंदो जाईगी है ठीक है और alarm हमारा जनरेट हो जाता ठीक है अब फिर से इस emergency को reset करूँगा मैं और alarm को reset करूँगा तो यह जो blink हो रहा था लेकिन इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सिखने को मिलेगा ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं लेकिए इस वीडियो को बनाने से पहले में इस वीडियो के बनाने की पीछी की थोड़ी सी history आपको बताना चाहूँगा एक देवेश जी है गुजरात से जिन्होंने मुझे कॉल किया कि सर मुझे इस इस टाइब का प्रोग्राम चाहिए और मैंने उस प्रोग्राम की फीस लगबग 5,000 के असपास में उनसे ली है और उनको फिर ये प्रोग्राम दिया है लेकिन आपको ये प्रोग्राम फ्री में मिल रहा है ठीक है तो उनका भी कहना था, इसी से उनको program चाहिए था और यह पूरा-program मैंने बना के दिया था इस प्रोसेस में लगबग 18 मोटर लगी हुई है ना तो उस 18 मोटर का पूरा है कि यहां पर मेरे पास वीडियो भी रखा हुआ है यह वीडियो आपको थोड़ा सा हो सकता है कम समझ में आएगा क्योंकि ऐसे वीडियो समझ में नहीं आते हैं लेकिन फिर भी एक बार हम देख प्रामिंग है वो इन हाउस कर रहे हैं ठीक है तो आप यह देख सकते हैं उस तरह की यह प्रोसेस है और इसमें बहुत सारी मोटर लगी हुई है और यहां पर यह वेट वगएरा का भी है और पूरा प्रोसेस तो मुझे भी नहीं पता है चुलिए चिली प्लांट है मतलब जो अब बनते हैं उसमें अलग अलग टाइप की जो कश्मीरी मिर्च वगएरा और बहुत सारी कोई बारिक मिर्च थोड़ी सी बड़ी मिर्च तो वह अलग अलग टाइप की जो है यहां पर प्रोसेस होती है ठीक है तो जितने भी टैंक से आप यहां पर देखोगे कुछ स अलग अलग मोتर के लिए आप यहां पर अलगलग dragon लगा तो जो मॉर्च की म Kings कि लगती है ऊसके बाद की प्रोसेस हमको सिर्फ बंद करना है ठीक है लिदि पैनल से ही सिटारी सो प्रेस करते गा तो फिर पूरी प्र maintained कम मेरजंसी लगी गया अलग-अलग मोटर के लिए एम है HMI हम जितना टाइम डालेंगे उतने टाइम के लिए ये motor on होनी चीए ठीक है ना मोटर cycle stop के टाइम उतने ही time में ये off होती है तो चलिए शुरू करते हैं आपने timer के मेरे बहुत सारे वीडियो देखे है और ये मेरा शक्राइट टाइमर का तो चली शुरू करते हैं और वीडियो को समझते हैं कि तो चली शुरू करते हैं और प्रोग्रामिंग पे चलते हैं और बनाते हैं इसका प्रोग्राम तो देखिए प्रोग्राम मैंने बनाया हुआ है लेकिन इसको मैं पूरा डिलीट करूंगा या फिर इसको क्लोस करके फिर करिए ज्यादा नॉर्मली ज्यादा हाड नहीं है यह टाइमर जो है यह आपके लिए एक थोड़ा सा नया इसमें रहेगा और बाकि सारी चाहिए आपके लिए जो है पुरानी यह जो कि मैंने चेवाई में बताई हुई है ना तो हम अभी हम क्रेट करने वाले नहीं है SMI के बारे में सिर्फ मैं आपको यहां से ओपन करके दिखा दूँगा प्रोग्राम हम पुरा बनाएंगे ठीक है ना तो प्रोग्राम बनाने से पहले मैं आपको बदा दू मैंने उनको जो प्रोग्राम दिया था वो देखे यह वाला प्रोग्राम था ना यह वाला प्रोग् मोटर यहां पर उन होती है ठीक है उसके बाद यह एक ब्लोक रिसेट का इंस्ट्रेक्शन है तो यह भी आज के इस वीडियो में आपको थोड़ा सा नया सिखने को मिलने वाला है ना और सारी मोटर की इन्होंने कितनी कैपेसिटी है पचैतर एच्पी की है या कितने कितने लेकिन आज हम पूरी 18 मोटर यूज नहीं करने वाले हैं आज हम सिर्फ 10 मोटर यूज करेंगे ठीक है दस कर लो या फिर पांच मोटर यूज कर लो एक बार यह आपने दो मोटर को भी इस तरह से कंट्रोल कर लिया तो फिर बाकी की फिर सारी मोटर से यहां पर कंट्रोल हो यूज करी थी और 15 से लेकिन यहां पर 26 तक आप देखो गे तो इन्होंने ट्रिप का एक इंडिकेशन यूज किया था कि अकर कोई मोटर ट्रिप हो जाती है तो ट्रिप और इमर्जन्सी सेम काम करेगा यदि पांच नंबर की मोटर ट्रिप होती है तो पांच नंबर के बा प्रोग्राम या पांच या मल्टिपल प्रोग्राम कैसे बनाना है वो भी आज के वोडियो में हम सिखने वाले हैं तो आप यहां पर जब हो गई यह मैंने एक ब्लोक रिसेट पुरा यूज किया हुआ है और यह मैनुवल के लिए है तो इस तरह से पुरा यह प्रोग्राम है मैनुवल के लिए है सोगरिया यह इमर्जन्स के लिए है जो भी इमर्जन्सी प्रेस होथे है तो इस्से ब्लोकरिसेट हो जाता है ठी identify अधर को भी में क्लोच करता हूँ और दोनों प्रोग्राम को मैं क entwickeln गा उसके बाद से फिर हम इसका एक नया ब्रोग्राम मनाएंग देखिए यह वाला भी क्लोस करता हूं एक हमारी सेम रहेगी इसका एक नोट्स भी बनाया हुआ है और टाइमर का यह जो पूरा नोट्स है यह आप यहाँ पर देखोगे तो सो पेजेज मैंने टोटल इसमें टाइमर में आपको बनाया हुए ना और आपने यह कोर्स जरूर बाइ किया होगा तभी आप इस वीडियो को देख पा रहे हैं और बाइ किया होगा तो आपको इसका फेड़बेक भी देना है कि आपको इस कोर्स में और क्या कमी लगी और इसमें और किस तरह से हम इंप्रूइमेंट कर सकते हैं ठीक है तो प्रोग्राम हम बनाने जा रहे ह तो न्यू प्रोग्राम जाओंगा और PLC आप सेलेक्ट करते हैं मैं यहां पर Q02 UCPU यूज़ कर लेता हूं कि इससे पहले भी जो आपको प्रोग्राम मिले हैं वह Q02 UCPU में ही मिला है ना तो यह वाला है Q02 UCPU ठीक है तो इसको सेलेक्ट करके मैं OK करता हूं और आपको मैं यह भी यह चेंज PLC टाइप में आप यहां पर Q02 UCPU यह तो आप जो भी यूज़ करना चाहिए वह यूज़ कर सकते हो ठीक है और प्रोग्राम उस तरह से फिर यहां पर वह अभी हमें चेंज नहीं करना है तो मैं इसको कैंसल करता हूं ठीक है इसको मैं यहां पर मिनिमाइस करता ह हूं और एक बार फिर से GT designer 3 को open करते हैं क्योंकि HMI के साथ में हमको support मिल जाएगा कि हमको input कौन-कौन से यूज़ करने है और output कौन-कौन से यूज़ करने है ठीक है तो मैं एक बार HMI को open करता हूं और HMI को open करने के बाद में हम फिर programming पर चलेंगे तो देखिए सबसे पहले तो मैं इस main program को edit करता हूं और इसमें मैं यहां पर लिखता हूं LD M0 आप देखोगे तो auto start के लिए एक cycle है M0 ठीक है M0 से auto start है और M7 से auto stop है ठीक है और X00 जो है यह main emergency है ठीक है तो auto cycle हमारी कब on on होनी चाहिए auto cycle on होनी चाहिए जब हम LD sorry यहां पर मुझे इसका हाँ ठीक है LD और space M0 हमें यहां पर लिखना पड़ेगा space M0 ठीक है तो मैं एक बार enter करता हूं तो जब भी हम auto cycle का button press करेंगे तब cycle start होनी चाहिए लेकिन emergency on नहीं होना चाहिए ठीक है तो जो main emergency वो है हमारा X000 ठीक है और emergency का जो alarm है यह है M4 ठीक है तो यह कैसे कैसे है इस प्रोग्राम में आगे आपको पूरा समझ में आते जाएगा देरे देरे लेकिन हमको emergency alarm भी कोई नहीं होना चाहिए और emergency भी जो main emergency वो stop नहीं होना चाहिए इदर से कोई emergency प्रेस रही तो वो cycle यहां से यहां तक तो on हो जाएगे तो यह हमारा एक main emergency का alarm है ठीक है main emergency का input है ठीक है और इसके बाद में हमको यहां पर use करना है M4 ठीक है तो मैं यहां पर लिखता हूँ LD space M4 ठीक है और यह M4 हमारा on होना चाहिए ठीक है यह on रहेगा इसका मतलब क्या है कि यह NC रहना चाहिए ठीक है तो यह एक memory bit है इसलिए हम इसको NC use कर रहे है ठीक है यदि को यह physical output होता है यह दिखिए यह वाला physical output है फिजिकल input है तो emergency हो चाहिए stop push button हो हम हमेशा ही प्रोग्रामिंग में no contact use करते हैं और जो उसका hard wiring होता है उसमें NC use करते हैं ठीक है तो emergency में hard wiring में NC use किया है तो हम program में no use कर रहे है ठीक है तो इ emergency बनाने के लिए on करना पड़ेगा ठीक है और इसके बाद इससे हम एक memory button करा लेते हैं वह memory रहेगी M1 ठीक है तो out space हम M1 लिख लेते हैं ठीक है और उसके बाद इसको हम लेच करा देते हैं मतलब यदि कोई push button को यदि प्रेस करता है तो प्रेस करने के बाद में वह लेच ह cycle हो जानी ठीक है तो यह हमारा main program है ठीक है अब आपको इस program में मैं बता दूँ कि यह जो program है इसको हमको right click करना है और registered program करना है यदि तीन से चार यदि multiple program हमको use करने ठीक है तो register program करके हमको scan में इसको convert करना पड़ेगा ठीक है और आपको यहां पर मैं दिखा दूँ कि यह और यहां पर भी आपको सारे program यह दिखाइदेंगे का यहीं ब्रोग्राम शेटिंग्क और यह sain program ठीक है तो यहां पर scan program के अंदर भी main यह देखिए व Когда can aquell system देर यहां पर भी main आता है ठीक हूं यहां से cycle के लिए हमको दूसरा program मनाना पड़ेगा और यह सारे program आपस में simulate रहते हैं आप आपस में communicate रहते हैं ठीक है तो इस आटो वाले program को हम बनाते हैं और इस आटो वाले program के लिए condition है कि जिए हमारी आटो की memory bit on होती है तो उस आटो की memory bit के on होने के बाद ही auto की cycle चलेगी ठीक है तो auto के लिए हमने जो memory bit use करी हुई है वो m1 use करी है ठीक है तो देखिए m1 कैसे use करी आप यहाँ पर देखो यह वाली m1 ठीक है तो जब यह m1 on होगी तब हमारा auto cycle start हो जाएगा तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ LD space m1 ठीक है यह वाला output जब on होगा ठीक है तो यह m1 जो है यहाँ वाला m1 यह nc बन जाएगा ठीक है और इसके बाद यहाँ से हम टाइमर शुरू करते हैं क्योंकि जैसे ही push button को press करेंगे तो तीन तीन सेकंड या फिर जो भी settable time है उसके accounting हमारा यहाँ पर output on होना चीए तो timer हम इसमें retentive use करने जा रहें ठीक है और यदि आप एक पूरा नया प्रोग्राम बना रहे हो और आपको retentive timer use करना है तो मैंने आपको बहुत पहले बताया था जब हम retentive timer use कर रहे थे तो आपको यहाँ पर PLC parameter में जाना है स्वरी no करेंगे पहले क्योंकि इस प्रोग्राम को यदि जब तक हम build नहीं करेंगे ठीक है no convertible okay कि इसको अभी फिलाल हम delete कर लेते हैं इसको सिर्फ convert करेंगे ठीक है तो इसको rebuild डाल कर लिया और उसके बाद प्रोग्राम में गए इससे एस टी वन यूज करते हैं ठीक है और या फिर unusable device has been specified ठीक है तो हमने उसकी रेंज ही नहीं डाली है मतलब रेटेंटिव टाइम में उसमें zero डलेवे हैं तो फिर वो लेगा ही नहीं ठीक है तो यदि आपका यह अलार्म आता है तो आपको इसमें फिर जाना है PLC parameter में ठीक है सोरी इसको exit करते हैं और इसको फिर से हम delete करते हैं ठीक है और यहां पर गए और इधर से हमने PLC parameter पर क्लिक किया और इसको yes कर देते हैं ठीक है तो वो जो था वो डिलेट हो जाएगा न डिवाइस पर क्लिक किया और यहां पर स्टी रेटेंटिव टाइमर जीरो डाले में ठीक है अब हमको जो टोटल यह डालने होते हैं यह यहां पर आप जखो करना था 29K वर्ड डालने होते हैं ठीक है तो यदि मैं इसको 1K करूंगा 0K की जगे 1K मतलब 1000 यदि हम रेटेंटिव टाइमर यूज करते हैं और यहां स से मैं चेक करता हूं तो कोई ने कोई error आता है देखे प्लीज सेट टोटल नंबर अव डिवाइज यूजिन दे सिक्वेंस प्रोग्राम सो देट 29K वर्ड और लेस मतलब 29K वर्ड या फिर उससे हम कम इसमें यूज कर सकते हैं डिवाइस टोटल अभी कितने बता रहा है अ इसको यदि मैं OK करूँगा तो अभी देखिए फिर भी 29.5 यहां पर बता रहा है ठीक है और यह आप यहां पर लिंक रिले है इसको भी 2 कर लो ठीक है यह भी बहुत ज्यादा है तो इसकी इतनी जरुवत नहीं है इसको 2000 हम कर लेते हैं ठीक है अभी 29.2 है और यह है ले ले करता है ठीक है तो इसको फिर मैं एक बार OK करता हूं तो अब कोई error नहीं है अब मैं end करता हूं उसको ठीक है और अब हम चलते हैं अग इस प्रोग्राम पर ठीक है तो यह M1 हमारा जो है आटो साइकल स्टार्ट के लिए था अब आटो साइकल स्टार्ट होती है LD M1 से ठीक ह हाई-speed timer इसमें कोई भी हम यूज़ करने वाले नहीं है ठीक है तो ST1 यूज़ कर लेते हैं और इसको मैं यहां पर स्पेस करके जो हम K50 K30 जो डालते थे यहां पर हमको D1 डालना पड़ेगा ठीक है क्योंकि जो HMI है आपको बता होगा कि हम जो timer की value को data register के अंदर move इसलिए कराते थे ताकि वो timer जो है HMI के अंदर भी run हो सके यहां भी show हो सके ठीक है तो हम जब data register की value को timer में डाल रहे हैं यहां पर ठीक है यहां पर मैंने D0 डाला वा ठीक है तो इस पर मैं D1 इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि D0 की value फिर हम D1 में move करा लेंगे ठीक है तो अब मैंने यहां पर डाल दिया है D1 और अब इस D1 से में एक memory bit on करा लेता हूं या फिर एक output on करा लेता हूं ठीक है तो सोरी ST1 से ठीक है तो यह जब ST1 on होता है तब एक memory bit हम on कराएंगे और उस memory bit से हम जो main output है वो on कराएंगे ठीक है तो मैं यहां लिखो यहां लिखूंगा LD space ST1 ठीक है यह जब timer complete होगा तब यहां पर NC बनेगा और इस से लिखता हूं out space MM11 ठीक है तो M11 से हम सारी use करने वालें ठीक है और M11 से हमको जो है main जो output है वो Y01 use करना है ठीक है अब यहां पर हमको क्या करना है सबसे पहले आटो के बाद में हमको एक value को मुव कराना है ठीक है हमने यहां पर D1 तो लिख लिया लेकिन यहां पर भी D1 में एक value को मुव कराना पड़ेगा ठीक है तो एक bit होती है आपको मैंने पहले भी बताया था कि एक जो special memory bit होती है इसको में global device कमेंट पर एक बर क्लिक करूँगा और यहां पर लिखूँगा SM 400 ठीक है special memory bit के बारे में आपको मैंने बताया था सोरी SM 400 ऐसे नहीं लिखना है यहां से गए हमने और import from sample comment special relay and register ठीक है और यहां से yes करेंगे तब ही जाके वह special memory bit जो हमें दिखाई देखी कि कि किस वाली bit में क्या-क्या चाज़े डली हुई तो यहां पर SM 400 लिखता हूँ एक बार इंटर करता हूँ ठीक है देखे SM 400 always on bit है SM 400 एक always off bit है यह एक cycle के बाद में run होती है यह cycle के बाद ओफ हो जाती है और यह 409 से लेके 415 तक जो है हमको यहां पर timing के लिए timer बना हुआ है ना तो हम इसके थुरू हम timer भी बना सकते हैं तो अभी जो मैं use कर रहा हूँ वह use कर रहा हूँ SM 400 ठीक है और यह always on bit इसलिए यहां पर use कर रहे हैं कि जब भी program online होता है तब जो data register की value है हमको डालना नहीं पड़े वह automatically उ change करें data register के साथ में तो वह value change हो जाए ठीक है तो SM 400 हम main program में use कर लेते हैं ठीक है SM लिखा और कोई space वगरा नहीं देना है 400 direct लिए ठीक है अब देखिए हम जो move instruction normal timer के लिए use करते थे जैसे कि आज से पहले आपने वीडियो में देखे हुए तो उससे क्या होता था कि एक ही value move होती थी ठीक है लेकिन यदि हमको बहुत सारे multiple data registers के अंदर किसी value को move करना हो तो हम feel move use करते हैं मतलब feel move के लिए होता है f move instruction ठीक है तो इसकी detail भी आने वाले वीडियो में बताऊंगा लेकिन आज हम f move use करेंगे आप बस यह समझो कि हमने f लिखा और फिर हमने लिख दिया move move की तरह ही instruction होता है यह सिर्फ यह बहुत सारे मतलब multiple हम जितना भी डालना चाहें 32767 तक मिलब 16 बीट का जो रहता है वहां तक हम इसमें value को move कर सकते हैं ठीक है तो अब मैं क्या करूँगा d0 की value को करूँगा d1 में ठीक है और d0 की value को d1 में move करने के बाद d1 से लेकि 20 data register के अंदर value को move करूँगा 20 में इसलिए करूँगा क्योंकि 10 तो हमारे लिए 8 के timer हो गए और 10 हमारे लिए हो गए आटो stop के लिए ठीक है तो आटो start के लिए भी 10 timer है और आटो stop के लिए भी हम इसमें 10 timer use करेंगे तो total 20 timer के अंदर equal value को हमको जदी move करना है तो हम f move लिखेंग हो गया 20 total जो है रजिस्टर से हाँ पर data registers 20 हम यूज़ करने जा रहे हैं तो के 20 डालेंगे तो जब भी यह SM 400 हमेशा ओन रहती है ठीक है और D0 की value कहां से डालेंगे हम यहां से हाना और यह कैसे add किया हुआ यह भी हम देख लेंगे HMI में तो जब D0 की value को डालते हैं और यह में यह जो पूरा program बना हुआ है इस program के हिसाब से यह पूरा एक motor का program मना है सिर्फ बन motor का सिंगल motor का ठीक है अब हमको यदि इसमें बहुत सारी मतलब multiple motor का program बनाना है तो सेम इसी तरह का program सब में बनने वाला है और इसी program को हम copy करते जाएंगे आगे paste करते जाएंगे ठीक ह तो चलिए देख लेते हैं वो कैसे करने वाले है ना यहां पर इस program को या तो मैं copy कर सकता हूं या फिर यह पहली पहला timer ओन हुआ पहला timer जैसे यह ओन होता है एक बीट ओन हो जाते है ठीक है और इसके पांच सेकर्ड या फिर सेटेवल टाइम के बाद में दूसरी बीट ओ घारा है स्टी टू टैमर नंबर दो ठीक है और स्पेस लिखा और यहां पर जो डी वन लिखा था इसको मैं लिखता हूं टेटी टू ठीक है तो मतलब डी वन के अंदर वह वाली वेल्दी हो जाएगी और डीटो के अंदर भी सेम वाल्ली मोगी फिल मूव इंस्ट्रक्शन पांगे तुक ठीक है अब यह जैसे ही ST2 ओन होता है तो ST2 मैंने लिखा जब इसकी वेल्यू कंप्लिट हो जाती है यहां लिखता हूं LD स्पेस के लडी स्पेस स्टी टू जब भी स्टी टू कंप्लिट होता है तब हमारी M11 के बाद में हम M12 on करा लेते हैं तो यहां पर लिखता हूँ out space M12 ठीक है अब यह same program हमारा 10 motor के लिए चलता रहेगा तो मैं इसको यहां से copy करूँगा ऐसे select करके हम copy कर सकते हैं ठीक है copy के लिए होता है control C तो यह copy किया और इसको मैं यहां पर paste करूँगा ठीक है यहां पर paste करता हूँ ठीक है और M11 के बाद हमने यहां पर M12 यूज़ करना है ठीक है क्योंकि M12 लास्ट बीट ओन होती है ठीक है है M13 यह हमारी तीसरे नंबर के लिए ओन होने वाले ठीक है तो अभी हमने टोटल दो आउटपुट यूज़ किया दो आउटपुट ओन करें ठीक है दो memory बीट ओन करिए और इस memory बीट से जो भी हमको Y0 Y1 ओन करना है देखिए मैं इस पहले तो इस दो सिरिस को continue new paste कर देता हूं 10 बार के लिए ठीक है तो आइटिंग 5 से बार मैंने भी paste कर दिया है और अभी देख लेते हैं कहां से paste किया था तो यह 12 नंबर है और यह 13 है ठीक है तो यह वाला भी 13 नंबर है मतलब इसको हमको 14 करना पड़ेगा ठीक है तो यह 13 से ओन होता है तो यहाँ प आपको मैंने टाइमर के बहुत सारे वीडियो समझाय हुए तो सारी चीज़े आपको समाज में आ रही होगी ठीक है और यह 14 ओन हुआ था तो यहाँ पर 14 लिखेंगे और स्टी 4 अभी तक हमने यूज़ कर लिया है तो डी 5 यूज़ करेंगे और स्टी 5 यूज़ करेंगे और यह टाइमर होन होता है सिक्स नंबर का ठीक है और इसमें जो डाटा रजिस्टर रहेगा वो छे नंबर का रहेगा और यह रेटेंटिव टाइमर का नंबर भी छे रहेगा ठीक है तो यहाँ पर भी मैं सिक्स लिखता हूँ और यह मैं जब देखो यहां गया और इंटर लिशाना तो D7 यूज़ किया और यहां यूज़ करूँगा मैं ST7 ठीक है अब यह ST7 से हमारा एक और आउट्पुट ओन होता है 17 नमब ठीक है तो यहां लिखूँगा मैं 17 और इसको M 12 की जगे यहां लिखेंगे M 17 और यहां ST8 लिखेंगे तो D data register को भी eight कर देते हैं और इस timer को भी eight कर देते हैं ठीके तो यह eight कर दिया मैंने अब यहाँ पर 17 के बाद में मैं लिखता हूँ 18 नंबर memory bit on होती है और जब 18 on होती है तब उससे 19 नंबर का timer on होता ठीके तो यहाँ पर d8 था तो अभी मैं d9 लिखता हूँ और st9 लिखूँगा ठीके और इस st9 से एक अगली bit on होती है m19 ठीके तो यहाँ लिखता हूँ मैं m19 मैंने एक ही प्रोग्राम को कोपी करके यहाँ पर पेस्ट किया हुआ था यह लिखा मैं m19 और यहाँ पर मैं लिखता हूँ st9 था ना तो d10 लिख लेता हूँ और यहाँ पर भी st10 लिखूँगा ठीक है और इसके बाद इसको मैं लिखता हूँ st10 और यहाँ पर लिखता हूँ m20 ठीक है तो यह हमारे total कितने हो गए 20 memory bit कहलो और यह फिर 10 timer कहलो ठीक है तो यह 11 से लेके 20 तक हमने total 10 memory bit भी यूज कर ल ठीक है तो यह प्रोग्राम जब पूरा online होगा देखिए इसको मैं rebel करता हूँ अभी ठीक है तो यह प्रोग्राम हमारा किसी भी वज़े से अगर कोई changes होते हैं तो डिलेट ने होगा ठीक है रिबल डाल करना जरूरी होता है अब यह हमारा आटो का cycle है तो आटो का cycle में क्य होना चाहिए कि यदि emergency okay रहा alarm कोई नहीं रहा तब जाके एक memory bit on होना चाहिए ठीक है और वो memory bit जब on होती है तो उस memory bit से timer चालो होता है और जो suitable time होता है उस time के हिसाब से हमारी अगली memory bit on होती है और इस memory bit से हमें output y0 y1 y2 जो भी on कराना वो करा लेंगे ठीक है तो एक ग्य 11 को यूज किया है 11 इसलिए था कि confusion नहीं हो 11 के साथ में ST1 है ठीक है और यदि मैं M0 से यूज करता तो हमने M0 M1 इदर यूज कर वी तो आटो के साथ में हमको manual का भी इदर थोड़ा सा बनाना पड़ेगा है ना तो उसके लिए भी M1 M2 M3 M4 यह सब यूज होने वाली है तो यह दी इमर्जंसी ऊं रहता है कोई भी एक emergency on होता है तब क्या होना चाहिए ठीक है तो अब यह आ्टो का प्रोग्राम था आटो की साइकल ऐसे न होती है और यह आटो का बन गया है हमारा program ठीक है अब हम बना लेते हैं Menual का तो इस SM के ऊपर बना लेते हैं आटो मैनुवल पास-पास में रहेंगे तो आपको समझने में थोड़ी सी आसानी रहेंगे तो यह यहां पर मैं दो रो एड करता हूं ठीक है यह मैंने किया इंसर्ट रो ठीक है अब होता क्या है कि जब आटो साइकल स्टार्ट रहे तब सिगनल ओफ रहना चाहिए और जब स्टोब का सिगनल ओफ रहे तब स्टार्ट का सिगनल ओफ रहना चाहिए तो यहां पर मैं एक अलग मेमोरी बीट यूज़ करता हूं LD स्पेस M7 ठीक है M7 यूज़ कर लेते हैं और आउट हम M1 यहां पर था तो M2 से हम स्टोब की साइकल यूज़ करेंगे ठीक है तो यहां लिखता हूं आउट स्पेस M2 ठीक है और और लिखा यहां पर स्पेस लिखा M2 ठीक है तो जब हम आटो स्टोब आटो स्टार्ट था आटो स्टोब को जब प्रेस करेंगे तब यह वाला बिट ओन होता है और इस से फिर एक और प्रोग् हो रही है जो है alarm reset करने के लिए ठीक है ना और उसके अलावा यह जो एम जेरो बीट है मतलब आटो का जो बटन है वो आफ रहना चाहिए तब ही जाके आटो start stop चालू होना चाहिए मतलब आटो start यदि आफ रहेगा तो आटो stop चालू रहेगा ठीक है यह दोनों interlock हमको करने है ठीक है ना तो मैं यहाँ पर इसका nc लेता हूं ठीक है ldi space m0 ठीक है और same condition यहाँ पर भी हम लिख लेते है ldi space m7 ठीक है तो बतलब यदि m7 on रहता है तो यह फिर cycle on नहीं होगी क्योंकि यह open हो जाएगा m7 यह वाला m7 on रहेगा तो फिर यह off हो जाएगा ना तो यह open रहे है ना अब यह बन गया है उसके बाद x0 फिर से हम सेम लेते हैं यहाँ पर ldi space x0 यह एक x0 man emergency ठीक है और ldi space m4 तो यह m4 जो है यह हमारी यह जो alarm generate हो रहा है उस alarm की एक बीट है ठीक है अब यह alarm हमको generate करना है तो यह कैसे generate होगा इसको हम समझ लेते हैं ठीक है ना SM 400 के ऊपर थोड़ी सी और हम 3-4 रो एड़ कर लेते हैं और जितने भी emergency है उनको हम series में लेते हैं ठीक है तो एक भी emergency यह ओन होता है तब auto cycle stop हो जानी चाहिए और immediate stop होना चाहिए कहां पर जहां पर जहां तक cycle चली है या फिर जहां पर emergency प्रेस हुआ है उसके बाद में फिर 001 से लेकर X 08 तक यूज करी है ठीक है तो मैं यहां पर भी X 01 से X 08 की जितने भी emergency है सबके अनो contact यूज कर लेता हूं ठीक है तो यहां लिखता हूं LD space X 01 ठीक है एंटर लिखा LD space X 02 2 X 03 हम वो LD नहीं लिखेंगे तब यह नो contact बन जा था ठीक है X 04 X 05 X 06 X 07 X 08 X 09 ठीक है और 9 के बात में 10 नहीं होता है X 0 A B C D F होता है ना hexadecimal तो यहां लिखता हूं X 0 A ठीक है तो यह हमारी टोडल होगी दस एक दो तेंग चार पांच छे साथ आट नो दस ठीक है तो यह टोडल हमारी ठीक है अब यहां पर एक situation यह बनती है मैं आपको दिखा दूँ ओनलाइन करता हूं पहले इस प्रोग्राम को फिर देरे देरे हम इस प्रोग्राम को समझते है ठीक है तो देखिए compile में गए online प्रोग्राम चेंज किया और यहां से में यस करता हूं sorry पहले इसको मैं करता हूं रिबिल डाल ठीक है ताकि इस प्रोग्राम में कोई दिक्कत ना हो यह किया रिबिल डाल ठीक है यह ओके है ठीक है यहां से इसको मैं करता हूं simulate जब पहली बार हम प्रोग्राम को सिमुलेट करते हैं ठीक है तब हमको क्या करना होता है रिबिल डाल करना होता है ठीक है तो जब हम रिबिल डाल करेंगे तो वो प्रोग्राम फिर डिलीट भी नहीं होगा ना अब यहां पर एक सिच्वेशन यह बनती है कि यदि यह सारी इम हम इसको ओन कर सकते हैं, मैं आपको इतना प्रोग्राम समझा दूँ, फिर आगे हम इसको देखेंगे, ठीक है, यह ओन कर दिया, ठीक है, अब क्या हुआ, जब यह ओन कर दिया तो, m3 ओन हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं, के ल 10 space एमत्रीख ठीकर शोरीख कि यह तो राइत मॉड़् या फिर मॉन्टेर राइट मॉड़ हम को यह फिर करना हूं तो मॉनिटर में करेंगे तो में क्यों आधर लगता हूं 30 ए अभूर इसको ऑन्लाइन प्रोग्रामें करते हैं और फिर मैं आपको बताता वह कि यहां पर हमें और ऐसे क्या changes करने पड़ेंगे ले डी होता क्या है यदि इस्टार्ट की cycle नहीं होती है यह वाला emergency भी ओन करना पड़ेगा यह वाला main emergency यह ओन रहता है तभी start की cycle ओन रहती है ठीक है अब यदि में start की cycle को on करता हूँ, पहले तो देखिए, यह D0 जो है, इसके अंदर 0 है, है ना, तो यहां से जा कि हम, वैसे HMI से तो करेंगे, लेकिन अभी फिला ले ती और M1 के on होने के बाद यह देखिए यह चाल हुआ हर एक सेकंड में एक एक output ओन हो रहा है ठीक है तो हमको sequential motor का जो मैंने आपको program बनाया था वह आपने देखा होगा ठीक है तो यह देखिए अब मैं सब में इसमें हो गई है वेल्यू और सारे data register के अंदर दस ही वेल्यू गई देखिए लेकिन रास्ते में या बीच में यदि कोई emergency को प्रेस करता है मैं किसी भी एक emergency को प्रेस करता हूँ x5 को तो क्या होगा आटो साइकल स्टॉप हो जाएगी ठीक है आटो साइक इमर्जंसी ब्रेस कर दिया और यहां से M3 को supply मिलती है मतलब supply cut off हो जाती है क्योंकि इन सारे emergency से हमने M3 on किया था और M3 से हमने cycle को stop किया था इस emergency सोरी इस M0 को भी में off करता हूँ ठीक है तो साइकल तो स्टॉफ हो जाती है आप देखोगे तो यहां पर स्टी वन में कुछ वैल्यू डली हुई है ठीक है जो रिटेंटिव टाइमर होते हैं मैंने आपको पहले समझाया हुआ है कि रिटेंटिव टाइमर में यदि एक बार कोई वैल्यू मोव हो जाती है और टाइमर अपनी वैल्यू को अचीव कर लेता है और उसके बाद यदि कोई आउट्पूट जनरेट करता है तो फिर रिटेंटिव टाइमर की वैल्यू को हमको रिशेट भी करना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर आपको दो बाते सीखना है पहल के बाद के जितने भी इमर्जंसी है या फिर जितने भी उसके बाद के आउट्पूट है वही सिर्फ रिशेट होने चाहिए और बाकी इदर के चालू रहने चाहिए ठीक है ना तो यह हमको एक इसमें देखना है और दूसरा यह कि यदि मैं इस इमर्जंसी को फिर से ओन कर on तब होना चाहिए जब emergency को release कर दे फिर operator मशीन पर जाएगा हमाई पेनल पर जाएगा और हमाई से alarm को reset करेगा तब जाके cycle होना चाहिए तो हम को यहाँ पर कुछ और ऐसा एक logic बनाना पड़ेगा जिससे कि यह emergency अगर reset भी हो जाए है एक बार on होने के बाद देखो यह emergency प्रेस हुआ तो यह बंद हो गया लेकिन यह जब फिर से release हो तो cycle on नहीं हो उसके लिए हमें और कुछ इसके बारे में सोचना पड़ेगा ठीक है तो वह मैंने सोचा हुआ है वह मैं आपको एक बार बता देता हूं देखी यह insert row करी फिर से एक बार में यहाँ पर insert row करता हूं ठीक है हम क्या करेंगे यह जो m3 on होता है यहां लिखता हूं मैं ld space m3 ठीक है इस m3 से किसी एक bit को set करा लेते हैं ठीक है set space m3 के बाद m4 यूज कर लेते हैं ठीक है अब क्या होगा जैसे ही यहां पर m3 sorry ldi लिखना पड़ेगा ldi लिखता हूं ठीक है और जब ldi लिखता हूं ldi इसलिए लिखना पड़ेगा क्योंकि यह set तब होनी चाहिए जब इस में से कोई भी एक emergency off हो जाए ठीक है तो यह कैसे होता है एक बार देखते अब किसी एक memory बीड को देखो गया आप मैंने तो यहां पर भी दख़ए के m4 यूज करा ठीक है तो इस m3 को अभी में क्या करता हूं डिलीट करता हूं ठीक है और यह वाली करने के बाद हमारा प्रोग्राम देक देए बंता जा रहा है ठीक है यहां बैदि इस बाद आप तो यहां पर वैसे तो टाइमेर हमको सारे रिसेट करने पड़ेंगे तो अभी आपको दुखाई नहीं देगा लेकिन यदि बीच में कोई इमर्जंसी प्रेस करता है तो क्या होता है देखिए इमर्जंसी को प्रेस किया हमारा यहां पर क्या ओन हुआ एमफोर ठीक है तो यह सेट एमफोर हुआ यहां से कॉंटेक्ट ओपन हुआ और इमर्जंसी के प्रेस करने के बाद यह साइकल स्टॉप हो गई ठीक है अब मैं एक बार इमर्जंसी को रिलीस करता हूँ यह रिलीस कि चुलिए तब हमारे एक और हम इक्ष्टरा बटन एसा यूज करें रिसेट के लिए जिससे कि ये बिट रिसेट हो जाए हम किसी बिड़ को जमांब करते हैं किसी आउटपूट को सब aspirations करते हैं कि मैं किसी आउट-पूट करते हैं टायमर को सबस्कारा थो अब यह सेट M4 है तो मैं यहां पर तो सबसे पहले लिखूँगा री सेट री सेट सोरी RST RST Space M4 यह री सेट होगी M4 लेकिन उसके लिए कंडिशन क्या है उसके लिए एक तो हमको री सेट का बटन यूज करना है सबसे पहले तो यह हमारा M3 था यह हमारा M4 है इसके अलावा हम एक और बीट यूज कर लेते हैं या फिर एक और हम बटन यूज कर लेते हैं और वो हम यूज करेंगे M5 ठीक है M4 के बाद में M5 भी रहता है तो LD Space M5 लिख दिया ठीक है अब M5 को जब हम बटन को जब दबाएं तब यह री सेट हो जाए ठीक है यह भी आपको मैं एक बार बता देता हूं कि इससे भी हमारा प्रॉलम यह वाला स्वल्व नहीं होगा देखें यहां से मैंने सारी लाइन एड़ कर दी देखें एक बार यहां से किया ओनलाइन प्रोग्राम चेंज ठीक है और मैं करता हूं यस प्रेक्टिकली हर एक चीज को समझते जाएंगे तो आपको प्रोग्राम थोड़ा सा आसानी रहेगी समझने में ना अभी एम फोर यहां पर रिसेट नहीं है ठीक है एम फाइव से मैं इसको रिसेट कर देता हूं ठीक है और इसको फिर से ओफ कर देता हूं ठीक है यह हमारा रिसेट का बटन है अब क्या हुआ साइकल फिर से स्टार्ट हो गई साइकल स्टार्ट हो गई हम को क्या करना है फि यदि emergency press किया हुआ ही है उसके बाद भी यदि को cycle को reset करता है तो यह देखिए यह M4 reset हो जाता है ठीक है तो हमको दो condition डालनी है हमको button दबाने के बाद reset तो करना है लेकिन यह सारी emergency on होनी चाहिए है ना यह release रहनी चाहिए तभी जाके फिर यह reset होगा तो उसके के लिए हम क्या करेंगे इस M3 को भी यहां पर एड कर लेंगे ठीक है यहां पर हम लिखेंगे LD space M3 ठीक है तो अब क्या हुआ है कि जब सारी emergency on रहेगी तो फिर यहां पर क्या होगा यह M3 on रहेगी और M3 on रहेगी और फिर इसको on करेंगे तो फिर यह reset हो जाएगा तो यह हमारी होगी problem solve emergency की ठीक है यह मैंने किया यहां से यस ठीक है पहले हम एक basic circuit को बना लेते हैं और उसके बाद फिर हम देखेंगे देखिए अब emergency प्रेस किया हुआ था इसको release करता हूँ जैसे ही release किया M5 को sorry on किया था फिर से एक बार हम इसको देखते हैं कि एगज़ेट शिफ्ट इंट्रस को off करता हूँ ठीक है किसी भी emergency को press किया cycle बंद हो गई और emergency को release किया और cycle on नहीं हुई ठीक है लेकिन emergency को release करने के बाद यदि मैं M5 को on करूँगा तो फिर cycle on हो जाएगी है ना बीच में इसको में off करता हूँ यह एक commentary push button रहेगा on करने के बाद इसको हमको off करना रहेगा ठीक है तो यह तो पूरा अपना है कि यह program बन गया है आटो start का यह वाला जो है आटो start का है यह वाला program आटो stop के लिए हम बनाने वाले हैं और यह वाला पूरा emergency circuit हो गया ठीक है अब इसके बाद हमारा सिर्फ एक रहेग में यदि को इस आटो इस टॉप को प्रेस करें मतलब इस बटन को प्रेस करें तो M2 ओन हो और जब M2 ओन हो तबाश ऑट defender साइकिल चालू हो जाए और कैसे होगी M2 से एक duis thou इंदा नोगा फिर उस टाइमर से दूसरा नोगा उससे से यहां पर हमने हुआ हुआ है से मूं के लिए भी यूज करना है ठीक है तो आ टो स्ट गयांट जैसे होता है जिस डिले के हिसाब से उसी डिले के चातफने को हैं तो हम एक और प्रोग्राम को इसमें एड करते हैं किसे हमको स्कें hop पर एक बार राइट क्लिक करना है एड न्यू डाटा और यह जो मेन लिखा है इसकी जगे हम लिखेंगे स्टोप साइकल ठीक है तो यह हमारा बन गया स्टोप का प्रोग्राम दूसरा प्रोग्राम ठीक है यह डिवाइस कमेंट है यह स्टार्ट का प्रोग्राम और यह स्टो टू ओन हो जाए यह वाला जो प्रोग्राम है हमने स्टोप का बनाया हुआ है देखिए थोड़ा साब को प्रोग्राम को सिंप्लिफाई करने के लिए एक और आज में नई चीज तोली सिखा देता हूं एडिट में गए और यहां पर डॉक्युमेंटेशन यहां पर गए स्ट ठीक है तो यह होगा स्टार्ट का प्रोग्राम यहां डबल क्लिक करके लिखूंगा स्टोप ठीक है और यहां डबल क्लिक करके लिखूंगा आल इमर्जनसी ठीक है? और यह वाला जो है हमारा यह एक तरह से अलार्म reset के लिए हम M5 यूस कर रहे हैं ठीक है यह देखिए आप यहांपर alarm reset M4 से alarm आता है और M5 से alarm reset होता तो वो सेम मैं यहां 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 इस स्कुर रहा हूं थो यह लिखूंगा order गर्षाइब कर अधनी डाइम के लिए हम लिखना है तो यह देखो अब यह सब में क्या ही कि यहां पर हमने एड कर दिया है statement और इसको मैं करता हो online ठीक है तो आपको इसमें statement भी दिखेगा कि कौन सा वाला program कहां का है ठीक है ये दिखिए final इस तरह से दिखता है start cycle stop cycle all emergency alarm reset और उसके बाद process time ठीक है अब हमको ये वाली stop cycle को देखना है तो stop cycle के लिए M2 को on करना पड़ेगा ठीक है और M2 on कब होगा जब M0 off होगा ठीक है तो अभी M0 on है मतलब cycle start है है न तो इसको मैं off करता हूँ ठीक है और यहां पर मैं M7 को on करता हूँ एक interlocking और हमको इसमें डालनी पड़ेगी वो भी आपको समझ में आने वाला है देखो आटो cycle start थी तो वो लेच हो गई थी यहां से M1 से है न तो यह M1 भी ओन है अब यदि मैं M7 को on करूँ आ आप देखो यहां से M7 को on करा तो यहां से M7 एक हमने यूज किया था इसके लिए N से contact ठीक है तो जब M7 को use किया और ओन किया तो यहां से क्या हूआ ओफ हो गया और यह cycle stop हो गई आटो stop हो गई आटो cycle यहां से जो थी start वाली थी वो बंद हो गई और stop वाली चालो हो गई तो इस टोब का cycle अब चालो हो जाता है अब इस टोब के cycle से हमको और भी timer यहां पर use करने पढ़ेंगे इसमें अब जो हमने timer यूज करें थे वो टोटल जो टाइमर थे 10 नमबर तक हमने टोटल यहां पर timer यूज करें ठीक है अब जो stop का है उस stop में हम M2 एक memory beat यूज करेंगे और उससे हम normal timer 11 के बाद में 11 से यूज करने वाला ठीक है तो यहां पर मैं लिखता हूँ LD space M2 ठीक है देखो M2 क्यों लिखा यहां से लिखा M2 ओन होगा तो यह वाला ओन हो जाएगा ठीक है अब मैं यहां लिखता हूँ T11 इसमें हम इसलिए यूज नहीं करेंगे क्योंकि cycle stop होने के बाद में सारे टाइमर आर्टोमेटिकली जीरो हो जाएंगे ठीक है तो टी 11 लिखा और यहां पर भी मैं लिख लेता हूँ ठीक है आप देखोगे तो इसमें जो है मैंने डाटा जो जो मुव करा है वो टोटल बीस डाटा रिजिस्टर के अंदर इस वेलिओ को मुव कर रहा है न तो T11 से हम डी 11 के अंदर एक डाटा रजिस्टर को मुव करते हैं ठीक है मालब उसकी वेलिओ को T11 से हम एक memory bit को on अब जब यह timer on होता है T11 ना तो यहां लिखता हूँ LD T11 यह timer कब on होगा जो data register की value रहेगी मतलब एक second है तो एक second के बाद यह on हो जाएगा तो इससे हमको एक bit और on कराना है तो मैं और कोई bit on करा लेता हूँ और इसमें bit को on कराने के लिए हमको एक बात को special ध्यान देना है ठीक है मैं देखिए अभी फिलाल यहां पर M50 यूज़ कर रहा हूँ special हमको ध्यान क्या देना है ध्यान यह देना है कि यदि cycle को stop करना है तो stop की condition में ऐसे stop नहीं होगी पहले motor 10 stop होगी फिर 9 होगी फिर 8 फिर 7 फिर 6 फिर 5 4 3 2 1 ठीक है तो सबसे पहले हमको स first वाली बीट से last तक start करना है stop के time पर last वाली बीट से first वाली बीट तक ही हमको stop करना है ठीक है इधर से stop नहीं करना है तो अब मैं यहां पने पचास यूज़ कर रहा हूं तो इसके बाद 49 48 47 46 45 ऐसे हमको यूज़ करना पड़ेंगे ठीक है लेकिन यह जो M50 on होता है इसी M50 के साथ में एक टाइमर और हमको यूज़ करना पड़ेगा ठीक है क्योंकि M50 के कुछ सेकंड के बाद में दुसरा एक output on होना चाहिए ठीक है तो उससे हमको एक टाइमर यूज़ करना है तो कैसे करेंगे हम यहां गए सबसे पहले तो हमको इस तरह से F10 पर क्लिक करना है और एसे करना ठीक है अभी मैं यहां पर एक टाइमर टी elieван के बाद माझे यूज़ करता हूँ ती ट्वियल सोरी italy ऩ टी ट्वियल ट्वियल के नहीं लिखना है और या पर लिखना है data डाका यहां लिखाए अब यह जो डीटवियल ओन होगँ यहां पर ld space d12 ठीक है क्या है स्वरी t12 टाइमर यह जो टाइमर ओन होगा इस टाइमर से हम m49 ओन कराएंगे ठीक है तो मैं यहां लिखता हूँ out space m49 देखे प्रोग्रामिंग का कि स्टेंडर्ड होता है कि output को हमको एक ही बार यूज़ करना चाहिए मतलब जो यह हम output जो set करा रहे होते ए나 कि यहां भी ay zero set करा लिया यहां कि निया तो वह कि हम ज़्यादा से ज्यादा memory beat का यूज़ करें और प्रोग्राम बने वहाहीं पर सिर्फ हम output यूज़ करें और इसलिए मैं नहीं कोपी कर सकता हूं या फिर एक और यहां पर से लाइन एड करते हैं और उसके बाद फिर फटा-फट सारे एड करेंगे ठीक है देखिए एम फिफ्टी था ना तो यहां पर एम फोटी ना यूज हो गया ग्यारा के बाद बारा हुआ तो अब हम को यहां पर यूज करना पड़ेगा तेरा तो लिखा टी तेरा ठीक है और इसमें डाटा रेजिस्टर भी में डी तेरा यूज करता हूँ ठीक है अब यह वाली जो साई के लिए यह डिक्रिमेंट की तरफ मतलब 49 के बाद 48 इस तरह से पेस्ट करता जाओंगा मैं और फिर इसको आगे हम देखते है ठीक है तो टोटल मुझे यहां पर दस आपने काद दस पर तो यहां फिर 19 था ओर यहां पर इम-प्थि त्वेल था तो इसटीक यूड को हम क्या गरेंगे ठीक फर्टीन करेंग सब से पहले ठीक है 11, 12, 13 ठीक है इस टाइमर से एम-फिर फ्सटी फिर से यहां पर यहां पर इम-फिर यह निस करेंगे सोरी 48 हम यूज़ करेंगे decrement हैं पर अभी हो रहा है अब यह जो t timer नमबर जो 13 है अब यहां पर देखोगे तो यह 12 था यह 13 था अब इसको हम लिखेंगे 14 तो यह लिखा d 14 और इसको लिखा t 14 ठीक है और यहां पर हमने लिखा t 14 और m 48 के बाद हम यहां लिखेंगे m 47 और t 13 जो था और यहां चाउदा हो गया था तो अब हमको यहां पर लिखना है t 15 और डी पंदरा ठीक है यह डी पंदरा लिख दिया और यहां पर टी पंदरा में लिखता हूं और इस पंदरा से m 46 कराते हैं और यहां पर टी पंदरा डी पंदरा था तो टी सोला डी सोला जाएग सोला इसलिए क्योंकि यह जब टाइमर ओन होता है तो इस टाइमर से अगला टाइमर और अगली बीट ओन होना चाहिए तो यह 46 था अब इसको मैं लिखता हूँ 45 ठीक है और 45 के बाद यहां पर मैं लिख देता हूँ सोला था तो अब मुझे यहां यूस करना पड़ेगा सत्रा ठीक है और यह टी तेरा की जगे भी टी सत्रा यूस करूँगा यहां पर बारा की जगे अभी हमने टोटल सत्रा टाइमर यूस कर लिए हैं और 45 के बाद यहां पर लिखता हूँ 44 और आगे आप देखोगे तो सत्र के बाद अब हमको यूस करना है अठारा तो डी अठारा लिखा और यहां लिखा टी अठारा ठीक है और इसको टी अठारा से फिर एक और बीट हमोन कराएंगे तो वह 43 रहेगी ठीक है यहां लिखा 43 और यहां पर अठारा हमने टोटल टाइमर यूस कर लिए थे तो अब मै use करूंगा आ 19 नंबर का data register और 19 नंबर का टाइमर ठीक है? और यह 19 नंबर के timer से हम यहाँ पर 42 यूज़ करने जा रहे हैं 43 के बाद 42 ठीक है और यह T13 जो था 19 के बाद यहाँ पर आरं धीक है टॉटल हमें 20 data register और 20 timer यूज़ करने हैं start के लिए भी timer रहता है और stop के लिए ठीक है तो यहां पर t20 यूज़ किया और m42 के बाद यहां यूज़ किया m41 sorry m41 और यह t20 था और यह d21 था तो इस m41 के बाद में हमें कोई timer यूज़ नहीं करना है ठीक है क्योंकि यह जो है हमारा last timer है इसके बाद और कोई process आगे बढ़ाना नहीं है तो इसको हम delete कर सकते हैं वैसे ठीक है यह मैंने यहां से कर दिया ठीक है यह हमारी last memory wait है अब हम stop cycle को भी एक बार समझते हैं start cycle को तो हमने समझी लिया था तो इसको मैं क्या करूँगा compile और फिर online program चेंज और यहां से फिर मैं करूँगा यस अधे स्पेसिफाइड फंक्शन के नोड़ वे विज़ता फॉलाइंग रिजन में भी अच्छा ठीक है तो इसका रिजन यह रहता है देखो मैं यहां से नो करता हूं होता क्या है कि यदि हम नो से ज्यादा लेडर को add कर लेते हैं एक बार में ही तब फिर वो PLC उसको simulate नहीं करता है मतलब उतना प्रोग्राम इसके लिए अलाव नहीं होता है उनलाइन प्रोग्राम चेंज में एक दो लेडर चार पाच लेडर हम इसमें जो है इडिट कर सकते हैं ठीक है तो इस यदि हमने कर लिया है तो क्या करना है तो देखिए compile में गए रिबिल्ड डाल किया अब देखिए हमको फिर से यहां पर जाना है और simulation को stop करेंगे यस किया और फिर से simulation को हमको start करना पड़ेगे online में गए यह डिबैक में है ना जब हम simulation को फिर से stop करके start करेंगे तो अब इस प्रोग्राम को फिर से हम समझेंगे ठीक है यहां पर देखि कि इसकी timer की जो value है वो कितनी है है ना एक बड़ा देखिए अब ही data register की value zero है तो यहां से right click करके हमको इस data register की value को modify करना पड़ेगा और मैं इसमें डाल देता हूं 10 एक बार करता हूं enter और यहां से करता हूं close ठीक है तो अब यह जो है 10 value सब में चली गए ठीक है अब फिर स से हमको process को समझना है देखिए सारी emergency को पहले on करना पड़ेगा ठीक है मतलब सारी emergency का signal आना चाहिए ठीक है nc contact हमको wiring में यूज करना है और no contact हमको programming में यूज करना है ठीक है अब m4 फिर भी only why क्योंकि हमको यहां से reset करना पड़ेगा cycle को यह देखिए ठीक है तो यह क्या alarm reset हो गया x0 भी एक man emergency man panel का तो इसको भी on करना पड़ेगा यहां पर भी मुझे x0 add करना पड़ेगा ठीक है तो ठीक है अब अगले वाले में जब भी हम editing करेंगे तो इसको मैं यहां पर add कर दोगा देखिए यह cycle हमारी start है यहां से होने वाली है ठीक है और stop अगले वाले से तो start कैसे होती है देखिए m0 को on किया यहां पर देखो यह देखो ठीक है आप यह देखो आप यह देखो आप यहां पर क्या हुआ cycle last का जो हमारे बीट था वह m20 था ठीक है अब इस start का button यदि मैं release भी कर दो है ना वैसे वह लेच हो गया है अब मैं इसका button release भी कर cycle जो यह motors जो हैं यह own ही रहेंगी ठीक है लेकिन यह इस्टोब का cycle on करना है ठीक है यह वाला है हमारा stop का cycle ठीक है और यहां पर M2 से T11 on होता है और आपको मैं पर दिखा दूँ कि यह वाला हमारा stop का cycle है इसको जैसे ही on करता हूँ तो M2 on होता है और M2 से यह देखो वन्बाईवन सारे टाइमर यूज़ हो रहें ऑन हो रहे हैं अब क्या हुआ है सारी जो हमारी बीट है वो ओन हो गई ठीक है? स्टोप साइकल हमारी ओन हो गई ठीक है? अब एक बात और यहां पर बनती है कि यदी में इसका जो बाटने वो release कर देता हूँ, release कर दिया, ठीक है, release करने के बाद क्या होगा, कि ये जो timer है, ये भी reset नहीं हुए, ठीक है, ये सारे timer जो retentive है, ये भी reset करने पड़ेंगे, क्योंकि हमारी जो cycle है, वो हम stop कर चुके हैं, जदी अगली बार फिर stop करना रहा, तो वो तो already on है, हाना, तो इन timer को भी हमको reset करना पड़ेगा, तो ये timer क्या करेंगे, कि stop का cycle जब complete हो जाए, मतलब जब ये टी ट्वन्टी जब complete हो जाए, तब हमको timer को reset करना है, ठीक है, और retentive timer को use करना है, ठीक है, अभी हम start की cycle के बाद timer को reset इसलिए नहीं कर सकते, क्योंकि start के बाद किसी ने बीच में emergency press कर दिया, तो फिर वो reset है नहीं होगा, हाना, तो यदि कोई stop की cycle में, अब यहाँ पर आप देखो के तो हमने normal timer use करेंगे, हाना, ये retentive timer timer नहीं है, तो यदि M2 on होती है, है ना, यहां से M2 on होता है, और उसके बाद ये stop का cycle किसी ने press करके release कर दिया, तो फिर वो off ये जो timer है, ये वाले timer continuous की value को achieve करके ही रखेंगे, ठीक है, तो हम को end timer को भी reset करना है, इस cycle के complete होने के बाद, और start के timer को भी reset करना है, ठीक है, तो मतलब, जब हमारा सब कुछ off हो जाए, ठीक है, जब सारे output off हो जाएंगे, तब हमारे timer reset होने चाहिए, ठीक है, तो पहले हम क्या करते हैं, एक एक करके problem को solve करते हैं, देखिए, problem ये है, किसे ने start का button दबा के release कर दिया, ठीक है, और cycle complete हो गई, तब भी M1 होने है, तो हम क्या करना है कि जब start की cycle complete हो जाए, तब M1 automatically off हो जाए, ठीक है, हमको इस button से कोई मतलब नहीं है, ये तो एक बार start करके release कर दिया, हो जाता है, लेकिन जब cycle complete हो जाए, तब ये बंदना चीए, तो start की cycle complete का होती है, देखिए, start की cycle complete होती है M20 से, ठीक है, last हमारा जो memory weight है, वो M20 है, तो ये M20 का हम यहाँ पर LDI space M20 use कर लेंगे है, ठीक है, sorry, monitor right mode करना पड़ेगा एक बार, ये किया हमने monitor right mode, ठीक है, M20 को LDI space M20, ये on किया, ठीक है, इसी तरह से M2 को भी off करना पड़ेगा, ठीक है, तो stop की cycle का last है, stop की cycle का last हमारा M40 होगा, या M41, M41 ठीक है, तो M41 जब on हो जाए, तब ये stop का जो cycle है, ये off हो जाए, ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, LDI space M41, ठीक है, अब इस program को थोड़ा और हम compile करके online program change करते हैं और फिर समझते हैं, फिर इसके बाद और भी बहुत सारी problem साने वाली है, और manual का भी अभी हमको पूरा program मनाना बाकी है, लेकिन अगर ये basic समझ में आ गया, तो आगे बहुत सारी चीज़ा, आसानी से आपको समझ वाएगी, देखिए, अभी सब की timing यहाँ पर complete है, एक problem और ये भी है, कि इस cycle stop भी हो जाता है, तब भी इसकी जो value है, वो reset नहीं होती है, तो मैंने आपको बताया था कि retentive timer की value को भी reset करना पड़ेगा, और पूरी value एक बार reset करनी पड़ेगे, ठीक है, पहले हम इसको समझते हैं, यहाँ पर देखिए, stop का cycle एक बार में on करता हूँ, M7 से देखिए, M7 से on किया, ठीक है, यह cycle on हुआ, M41 on होगा, देखिए, M41 on हुआ था, उस समय क्या हुआ था, एक बार हम समझ लेते हैं, यह M41 आप यहाँ पर देखोगे तो अभी NCA, ठीक है, लेकिन यह जब M41 जिस समय के लिए on हुआ था, उस समय यह supply कट हो गई थी, एक सेकन के लिए, मिली सेकन के लिए, ठीक है, और ज कितने भी टाइमर है, स्टोफ वाले, वो सारे, आ, आटोमेटिकली जिरो हो गया हुए, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पर, मैं एक बार इसको बंद करता हूँ, ठीक है, यह एक तरह से पुश बटन है, ठीक है, और M41 आप देखोगे तो अभी साइकल हमने on कर रखी थी, और, यह देखिए, ना, on होके off वाद, अब कैसे हो रहा है, देखिए, on किया, off कर दिया, ठीक है, यह पुश बटन को प्रेस कर दिया, stop cycle के timer चालो हो गए, यहाँ पर आप देखो, यह open होगा, close होगा, open होगा, जब यह open होगा, तब इसने यहाँ से इसको unlage कर दिया, ठीक है, और unlage कर दिया, तो अब क्या है, यह cycle पूरी stop होने के बाद, timer भी हमारे zero हो गए, ठीक है, अब जब stop मतलब बंद हो गई, cycle बंद ह हो गई, तब हमको यह वाले timer भी zero करने हैं, और इसी के साथ हम, retentive timer भी zero कर लेते हैं, ठीक है, तो हम stop cycle के साथ ही, दोनों timer को zero करने जा रहे है, उसको zero करने के लिए, मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, block reset लिखना पड़ेगा, ठीक है, M41 से, LD space M41, ठीक है, इसको भ को monitor write करना पड़ता, ठीक है, LD space M41, block reset, जब एक या उससे ज़्यादा timer को हमको reset करना हो, तो हमको block reset यूश करना चाहिए, ठीक है, ठीक है, ब्लोक का मतलब पूरे timer का जो block है, वो reset हो जाएगा, ठीक है, अब reset क्या क्या करना है, यहाँ पर आप देखू, ST1 हमने यूश किया है, फिर्स्ट टाइमर और लास्ट टाइमर ST10 यूश किया है, ठीक है, ठीक है, तो एक से लेके दस तक के सारे जो रिटेंटिव टाइमर है, वो reset होने चाहिए, सिर्फ इसके on होने पर, तो हम यहाँ लिखेंगे BK, BK मतलब broke, RST, ठीक है, तो यह हमारी command हो गई, BK, RST, normal reset हमने बहुत सारे वीडियो देख लिए, आज हमें इसमें BK, RST सिखने जा रहे हैं, ठीक है, AST1 लिखा, ठीक है, और यहाँ लिख दिया K10, ठीक है, तो AST1 से लेकि इसके, प्लस इसके बाद के जो दस टाइमर है, वो off हो जाएंगे, ठीक है, एक बार OK करता हूँ, देखिए हम होता कैसे है, कमपैल में गए, ओनलाइन प्रोग्राम चेंज किया, यहाँ से यस करता हूँ, ठीक है, अभी आप देखोगे, जो स्टार्ट की साइकल है, इसके सारे जो टाइमर है, उनमें कुछ ने कुछ वेल्डियो डली आप देखो, सब में दस दस, वो सारे टाइमर होना है, अब मैं करता हूँ, यहाँ से ओन आफ कर दिया, और अब इसको देखना, जब वो साइकल कंप्लिट होगी न, थोटी देर के बाद यह जीरो हो जाएंगे, ठीक है, यह आटोमेटिक जीरो हो गए, सारे टाइमर जीरो हो गए, सारे आउटपुट भी जीरो हो गए, क्यों हो गए, क् M41 ओन हुआ होगा, यहाँ पर लास्ट में, और इसी M41 का जब NC मिला, मिली सेकंड के लिए, तो उसने ब्लोक रिसेट कर दिया, ST1 का K10 के साथ, मतलब ST1 से लगे 10 तक के जो टाइमर है, वो सारे एक साथ में रिसेट हो गए, तो अभी तक जो हमने वीडियो देखे तो अलग मोव को भी सिखा है, और यह फिल मोव और ब्लोक रिसेट बहुत जादा हमारे काम में आने वाले देते हैं, जब हम किसी बड़े प्रोग्राम को बनाते हैं, ठीक है ना, अब स्टार्ट साइकल कंप्लेट हो गई, स्टोप साइकल भी हमारी कंप्लेट हो जाती ही, ठीक है, अब हमको एक तो मेनुवल साइकल बनाना है, सबसे पहले मेनुवल साइकल को हम बनाने जा रहे हैं, और उस मेनुवल साइकल के बाद में, फिर हम क्या करेंगे, की रिसेट की साइकल बनाएंगे, मतलब यदि किसी एक इमर्जेंसी को प्रेस कर दें, तो बाकी सब ओना होना memory bit के साथ साथ हमको यह सारे y012345 यह वाले आउटपुट ओन करना है है ना तो जब टाइमर ओन हो जाएंगे तब उसके साथ लाश तक ठीक है तो जब फस्ट memory bit स्टार्ट होगी तब हमारा फस्ट आउटपुट ओन हो जाना चाहिए तो एम इलेवन से देखिए यहाँ पर LD M11 ठीक है यहाँ पर हमको क्या करना है आउटपुट को सेट करना पड़ेगा क्योंकि यदि साइकल यदि यह टाइमर जीरो भी हो जाते हैं तब भी वो सेट हो जाए एक बार साइकल स्टार्ट हो गई तो फिर वो स्टार्ट ही रहेगी इमर्जंसी जब तक कोई प्रेस न मैं इस HMI के साथ मैं पूरा कंप्रोमाइस कर रहा हूं है न और HMI में जिस तरह से मैंने यूज करें उसी तरह से मिरो को यहाँ पर प्रोग्राम में भी यूज करना पड़ेगा नहीं तो यह पूरे चैंज करना पडएंगे ठीक है तो इसलिए हम क्या करने हैं यह जब पहल timer on होता है ठीक है ? उस से पहली on होती है और पहली bit से हमने पहला output मतलब y1 set कर लिया ठीक है सेम इसी तरह से हमको इसको reset भी करना पड़ेगा ठीक है वह reset क्यों से करना पड़ेगा वह धीए पहली bit reset कब हो गिया मतलब stop कब हो ग्यों यह तो होग्या auto start aim 11 जो था यह auto होना चालू होता है और सबसे लास्ट में जो स्टोब होता है वो होता है वाइवन तो सबसे लास्ट वाला आउटपूट है उस लास्ट वाले आउटपुट को हमको वाइवन के साथ में देना पड़ेगा यह वाला ठीक है तब ही जाके वो लास्ट में उसको रिसेट करें ठीक है तो लास्ट वाला जो आउटपुट है हमारा M41 है है ना तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ LD M41 और यदि इसको सेट कर दिया है तो जब वो लास्ट वाला उटपुट उसको क्या करेगा रिसेट कर देगा आर एस टी वाइवन चाहिए देखिए इस प्रोग्राम को एक बार हम ओनलाइन करते हैं और फिर पूरा अच्छे से समझते हैं ओनलाइन किया कि यस करें हम को रिसेट करना है यह एक आउटपुट ओन हो गया एक आउटपुट सही काम कर गया तो बाखी तो सारे कॉपीपेस्ट करने उसमें कोई टाइम नहीं लगना है देखिए आटो इस्टार्ट को जैसे ही ओन करूंगा तुरंत मतलब कुछ सेकंड के बाद एक से हुआ यहां पर अब रिशेट करना आप आटो स्ट्व करना है यह तो मैंने तो कर दिया बढ़र मम इसको यह तुरंत यह हो और तुरंत यह reset नहीं होगा जब तक एम 41 ओन नहीं होता है तब तक यह reset नहीं होगा अभी देखो प्रेस के वह काफी टाइम हो गया है लेकिन लास्ट वाला है इसलिए वो लास्ट में ही off होगा ठीक है यह देखो मेली सेकंड के लिए यहां supply मिली थी और इसको इसने वाइवन को बंद कर दिया ठीक है तो यह प्रोग्राम हमारा सही कर रहा है इसमें हमको एक चीज़ और करना है यदि किसी manual बटन को दबाएं ठीक है इसको पहले off कर देता हूं नहीं तो वह cycle चलती रहेगी देखिए मेनुल बटन को दबाना है स्टार्ट के लिए भी और मेनुल बटन को दबाना है स्टोप के लिए भी ठीक है तो क्या है मेनुल के लिए स्टार्ट का जो मोटर वन है यह वाइवन इसका output है मोटर वन के लिए मेनुल स्टार्ट जो होता है स्टार्ट मतलब सेट एम 21 से होता है लेकिन यह manual होता है ठीक है auto में नहीं होता है तो हमको क्या करना है क्लम मिला के manual हो या auto हो हमको तो एक output को on करना है है ना तो output को on करने के लिए यदि M11 on नहीं रहता है और हमको manual फिर भी इस motor को चलाना है तो एक और बीट इसके parallel में हम यहां पर insert on ठीक है और मैं यहां पर लिखता हूँ और M21 और space M21 ठीक है अब M11 on हो या फिर manual वाला बटन ओन हो वाइवन ओन हो जाएगा ठीक है सेम reset के लिए M41 on हो और या फिर इसके लिए M31 on किया हमने manual stop ठीक है तब यह reset हो जाएगा तो यहाँ B मैं लिखता हूँ और space M31 इन दोनों में से कोई on हो जाएगा तब यह reset हो जाएगा इन दोनों मैं से कोई भी on हो Jack Coach अभी reset हो जाएगा तो यह manual का हो गया और यह auto का हो गया इस इह manual का चुंच हो गया अब यह program लगबद पूरा बनते जा रहा है आप देखिए मैं यहां से एक बार इसको प्रोग्राम चेंज करता हूँ और इसको मैं करता हूँ यस देखिए अभी cycle start नहीं है ये भी off है ये भी off है आटो cycle start भी off है stop भी off है ना मतलब यहाँ पर दोनों पर supply नहीं है लेकिन हमको यहाँ ज़िए manual mode में motor को चलाना है तो हम कैसे चलाएंगे M21 मैंने यहाँ पर use करी हुई है memory bit और HMI से हम एक बटन को दबाएंगे देखिए यह हमाई से बटन को दबाया और यह release कर दिया ठीक है यह दो बटन दबागा रिलीस कर दिया लेकिन यह set है manual on हो गया यह manual continue चलती रहेगी ठीक है अब इसको बंद करने के लिए हमको एक और ब M11 on हुआ set हो गया ठीक है और यह reset कब होगा M7 को on करेंगे तो जब M41 पर supply आएगी मिली सेकंड के लिए तब यह reset हो जाएगा तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है दस सेकंड के बाद एक सेकंड का delay डला है तो दस सेकंड के बाद में सप्लाय आने वर देखो supply आई यह reset हो देता हूं कि इसी को मैं पूरा copy करूगा और इसी को paste करूगा और लाक्ट तक हम इसका बनाते जाएंगे ठीक है तो यह मैंने पूरा यहां से copy किया और इसको अब मैं यहां पर एक है दो कि तीन कि चार कि पाच कि छे कि साथ कि आठ कि नू कि दस ठीक है दस बार इसको मैंने paste कर दिया टूटल अभी मेरे को इसको री बेल डाल करना पड़े गा क्योंकि दस बार paste कर दिया है तो फिर ओनलाइन प्रोग्राम चेंज नहीं लेगा तो मैं इसको करता हूं सुरी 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 यहां से नो करता हूँ, नो किया, देखिए, यह किया, रिबिल डॉल, ठीक है, रिबिल डॉल करने के बाद, अब हम इसमें कुछ भी जो करेक्शन करना चाहें, कर सकते हैं, देखिए, टोडल है, वाइवण, ठीक है, एम, फोर्टी वन था, तो अब यहां पर हमको, एम, फोर्टी वन के बाद, जो अगली वाली बीट है, मतलब यएवण के बाद, सेट वाइवन, सेट यज़ए, ठीक है, यहां देखिए, यह सेटवईटू लिखा, ठीक है, killerset वाइवन, तो इ तेरा चोधा एसे सीरीज में यूज क्या था ठीक है तो वह सेम घम हम यह यूज कर लेंगे 11 की बाद 22 13 जियुसे खरक्ले एक ऑर 21 कौन से प tuIX के तब तो यह सारे स्यरेइमे इसलिए यूज ग्रतरिये साम तो यह스 रहे है कि आपको समझने में भी आसानी हो प्लस यह तो यहा एम 12 ठीक है और जो यह 21 था इसको मैं करूंगा 22 ठीक है और यह 41 को मैंने किया 42 ठीक है और यह 31 को किया मैंने 32 एक आपको प्रोग्राम मैंने समझा दिया है तो उसारी चीजे समझ में आपको आनी चाहिए ना अब यह इस्ट Denn the perfect अब यह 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 श्士 Dalek के लिए हमारे इतन परग्राम में बनाना है तो 3 का मतलब 3 हे आपको ने खंद लिखना तक अअय poquito बास है तो इसको हम 13 करेंगे ठीक है 21 को हम 23 करेंगे ठीक है इसको 43 किया और 31 को हम ने किया 33 ठीक है और सेम यहां पर यह देखिए यह हो गया था सेट यह है यह रवन था तो इसको हम लिखेंगे सेट र which Group और यहां पर हमको लिखना पड़ेगा Tris about 3 mm ठ्थेख्ये है अब एक और अगला प्रोग्रामें या फिर इसको उनलाइन प्रोग्राम चेंज कर लें ताकि बाद में दिक्कत निया तो इसको ऊनलाइन प्रोग्राम में चेंज करता करना हूं दिखिए यह वाई थ्री को अब मैं करता हूँ वाई फॉर एक यह वाई फॉर और सेट वाई वन को करेंगे रिसेट वाई वन प्रेट वाई फॉर ठीक है चार के बाद अब हमको यह पर पंद्रा करना पड़ेगा ठीक है सीरीज में सार है ना यह देखिए ट्वंटी फाइव आपको समझने में भी आसानी रहेगी है ना इसको लिखा फोटी फाइव और इसको लिखा थर्टी फाइव ठीक है यदि यह समझ में नहीं भी आये तो आप मुझे लास्ट में कमेंट कर देना ठीक है तो और इसको किसी और तरीके से सिंप्लिफाई करेंगे हैं ना क्योंकि इतने सारे वीडियो आपने अगर टाइमर के देखे हैं तो फिर इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए मेरे इसाफ़शत है ना तो कुछ तो हर एक वीडियो में नहीं सेखने को रहने चाहिए नहीं तो फिर आप बोलो को किया सेमी कोपी होते जा रहे है यह वाइशिक्स इसको करता हूं कि अधिसेट वाइशिक्स ठीक है कि इसको करेंगे सेवन कि ऑने आफ प्यों को किया फोटी शेवन और थरटी sul को किया थर्ती सेवन ठीक है और अ सेट वाइवन था तो इसको करेंगे y7 ठीक है और reset y1 था तो इसको हम करेंगे reset y7 ठीक है अब यह 48 हमको यहां करना पड़ेगा तो 18 करेंगे 28 28 कर लेते हैं 28 किया और यहां किया 48 और यहां किया 38 ठीक है और यहां से set y7 था तो इसको मैं लिखता हूँ set y8 और यहां से हमको लिखना पड़ेगा reset y8 ठीक है अब m11 के बाद इसको करेंगे 98 के बाद 9 आता है ना 29 ठीक है यहां लिखा 49 और यहां लिखा 39 ठीक है और y8 के बाद हम लिखेंगे y9 ठीक है और यह reset y1 है तो इसको भी हम लिखेंगे reset y9 ठीक है अब 9 के बाद 40 दखो अब यहां पर दखो उननीस था था अब हम को यहां लिखना पड़ेगा बीस m20 ठीक है 21 को हमने लिखा m30 ठीक है यह हुआ एम 50 और यह हुआ और यह नाइन के बाद y0 a है ठीक है नाइन के बाद 10 नहीं होता है सीधा लिखने है यह जिरो ए ठीक है और वाइवन के बाद भी हम लिखते हैं वाइज जिरो हमने रिसेट किया अब इसको डाल करते हैं पहले तो हम कंपैल में गए और यहां के रिबिल डाल ठीक है और इस टौप सिमूलेशन कर लेते हैं और फिर से हम इसका स्टार्ट सिमूलेशन कर लेते हैं ठीक है और अब हमको फिर से मोनिटर राइट मोर्ड में जाना पड़ेगा स्वरी देखिए पूरा इतना बड़ा प्रोग्राम बन गया है और यहां पर डाटा रिजिस्टर यह रहा राइट क्लिक किया और इसको की हम वेल्यू चेंज करेंगे 10 कर देते हैं जा 20 कर देते हैं 20 कर दो इस बार 20 कर देखते हैं यह बार अब टेन देख रहे हैं तो आप सोचते हो कि वह क्या पता ठीक है फिर से सारी अर्जेंसी आट करना पड़ेगी यह वाली भी आउन करना पड़े ठी है और यह वाला अलामरी सेट है इसको आउन करके अफ कर दिया ठीक है अब मैं एमजीरो को आउन करता हूं देखिए तो सेट हुआ यह दो सेकंड वास एक है यह सेट हुआ read अईज़े बहुने सेट और यह बिस सेट हुआ टीक है यह सेट हुआ यह सेट हुआए यह सेट हुआ एक्स जिरो यह यह पहुद सेट हो जाता है ठीक है और अब मैं इसको क्या करता हूँ रिसेट करता हूँ ठीक है तो रिसेट करने के लिए हमको फिर से क्या करना पड़ेगा आटो साइकल पे ही सबसे उपर जाना पड़ेगा और स्टोप साइकल कौन करते है ठीक है तो स्टोप साइकल में सबसे लास्ट वाला स्टोप होना चाहिए देखिए यहां से स्टोप करता हूँ ठीक है देखिए सबसे लास्ट वाला स्टोप होगा अभी देखिए सारे सेट है ना ये री सेट होगा एक समय पे आने के बाद ये देखो री सेट हुआ ये री सेट हुआ ये री सेट हुआ ठीक है और इस तरह से जो लास्ट वाला है सबसे लास्ट में री सेट होगा देखो ठीक है तो यह सारे रीसेट हो गए भी तो कुल मिलाकर हुआ क्या है की आः जब हमने ओन किया तब स्लाव अँब फिर लास्ट में लास्ट वाला ओन ओ दो जब ऑफ किया तो लास्ट वाला सबस्क्राइब Ifust अफ यह तो यह तो इतना प्रोग्राम हमारा बन गया है अब इस प्रोग्राम में एक और हमें चीज बनाना ये है कि जो इसकी मेन इमर्जंसी है देखो मैं यहां पर भी इसकी मेन इमर्जंसी को एड़ करता हूँ LD space X0 ठीक है स्वरी यहां से मैं एक बार करता हूँ LD space X0 ठीक है यह जब X0 ओन हो तब सारा कुछ reset हो जाना चाहिए न तो टाइमर में कुछ रहना चाहिए न आउट पुट में कुछ रहना चाहिए ठीक है तो हम को क्या करना है कि M0 पूरी साइकल को completely reset करना है तो completely reset करने के लिए मैं आपको बताया था कि हम इसका ब्लोक reset कर सकते हैं ठीक है तो ब्लोक reset से हम टाइमर भी reset कर लेंगे और उससे हम आउट पुट भी reset कर लेंगे इनको भी reset करने के बाद reset करना पड़ेगा ना तो जैसे ही emergency प्रेस होती है लास्ट में हमको reset लखना पड़ेगा ठीक है देखिए यहां पर मैं लिखता हूँ ldi space x0 x0 यह ना ठीक है मैं emergency x0 यह हमेशा ओन रहती है ठीक है या क्या होगा कि अब यह on होगी तब block reset होना चीए block reset किसका होगा BKRST BKRST ठीक है st1 space k10 ठीक है जो retentive timer 1 है वहां से लेके 10 तक के सारे एक तो retentive timer reset होंगे और same एक मैं यहां पर line add करता हूँ F10 से ठीक है इस तरह से ठीक है यहां हमको लिखना है BKRST block reset लिखा और space दिया और Y0 लिखा और फिर यहां पर भी लिख देता हो मैं K10 ठीक है तो Y0 भी reset हो जाएंगे और यहां पर जो है हमारे timer भी सारे reset हो जाएंगे ठीक है ना तो एक बार इसको हम यहां से reset करते है ठीक है तो एक ब file करते हैं और इस प्रोग्राम को समझते हैं देखिए मैं यहां से reset करता हूँ अब ही सब कुछ okay है कोई alarm नहीं है ठीक है चलेगा sorry इसको off करता हूँ इसको off किया ठीक है सारा कुछ reset होना चाहिए ना जब यह off हो जाएगी मतलब सारा कुछ reset हो जाएगा देखो m2 equal to one one का मतलब on होता है ठीक है तो यह reset का भूगा जब वाए जब आइब हम यह reset होगे ना एम for one on होगा था तो यह reset होगे देखो एम zero को on करते है ठीक है एम zero को on करेंगे तो one by one सारे सेट हो जाएंगे सेट है यह सेट हुआ है ना सेट हुआ यह सेट हुआ है ना यह सेट हुआ है ना यह सेट हुआ ठीक है तो इस तरह से यह सारे सेट हो जाएंगे ठीक है लेकिन अभी देखो सारे सेट है है ना जब मैं इस सब में 30 30 यहां पर मेल्यों डरली है सब में ध्याइन ही उन्य की ऐन करता है दखो या डरी एम अच्छा यह वाला री शेट को डिंगे G uncle लो बाद में केटन लिखा है हमने तो य जिरो से लेकर में नाइन तक केटे रहता है तो हमको वाइवन से केटन लिखना पड़ेगा क्यूंकि हमने आउट पुद वाइवन से किया हुआ ठिक है तो यहां में एडिटिंग करता हूँ वाइवन यह वाइवन ठीक है वाइवन से केटन हुआ टाइमर देखते जा रहा देखिए टाइमर तो सारे जीरो हुआ ठीक है आउटपुट एक रिसेट नहीं हुआ था तो जो कि अब मैंने इसमें करेक्शन कर दिया ठीक है देखिए इस प्रोग्राम को कंपाइल कर लेते हैं एक बा को करता हूं यह एमर्जिंसी प्रेस्ता एम फोर ओन था शोरी एकजीट करता हूं यह एचमाई में आपको और जैदा समझ में आयागा देखिए अलारम रिसेट हो गए ठीक है अलाम रिसेट ओन हुआ तो यहां पर क्या हुआ कि हैं एम जीरो को ओन किया हुर ओफ किया ठीक मतलब दो सेकंड के बाद में सारे सेट हो रहा है ना यह ना इन सेट हुआ और यह सेट टैन हो गया है लेकिन होता क्या है यदि इसको में इमर्जेंसियों को प्रेस करते हैं तो सारे रिसेट हो जाते हैं ठीक है लेकिन यदि एक इमर्जेंसियों को प्रेस करता हूं मतलब छे नंबर की को प्रेस किया या साथ नंबर को किया या चार नंबर को किया या दो नंबर को किया तो यदि दो नंबर को प्रेस करूँगा तो इसके बाद के रिसेट होने चाहिए तीन नंबर को प्रेस करूँगा तो ये प्लस इसके बाद के रिसेट होने चाहिए पांच नंबर को यदि emergency को प्रेस करता हूं तो ये प्लस इसके बाद के ओना होना चाहिए आठ नंबर emergency को प्रेस करता हूं तो आठ नो दस ओफ होना चाहिए ना और नो नंबर emergency को प्रेस करता हूं तो नो और दस ही सिर्फ ओफ होना चाहिए बाकि सब कुछ चलना चाहिए ना वो दस नमबर इमर्जेंसी को प्रेस किया तो सिर्फ दस नमबर ही ओफ होगा ठीक है और बाकी सब कुछ चलेगा तो इसके लिए हम को क्या करना पड़ेगा इसके लिए हम यहां पर सिंपल है जैसा कि यह ब्लोक रिसेट करा था इसमें मैंने क्या किया था कि सारे ओफ कर दिया थे ठीक है अलग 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 इमर्जेंसी से हम अलग अलग ब्लोक बनाते हैं अलग अलग टाइमर भी रिसेट करेंगे और अलग अलग आउटपूड भी रिसेट करेंगे ठीक है क तो मेन इमर्जंसी था तो सारा बन दो गया था हमको एकस जिरो के बाद जो फस्ट वाले का इमर्जंसी है वो एकस वन है ठीक है यह देखो एकस जिरो जिरो वन यह वाले फस्ट इमर्जंसी है तो अगर फस्ट इमर्जंसी ओन होता है तो यह सारा कुछ ओफ हो जाएगा करण एक जैसे ही काम करेगी तो इसका मैं सम네 कोपी पेस्ट इस में रखता हूं ठीक है लेकिन अगला इमर्जंसी होता है देखे यहां से कोपी करोंगा इस यहां से पेस्ट करोंगा ठीक है यह एक टू-ॉन होता है तो एक्स one off नहीं होना य one off नहीं होना चाहिए तो उसके लिए क्या करेंगे देखिए सबसे पहले x1 था तो इसको मैं करता हूं x2 ठीक है यदि x2 को कोई on कर देता है मतलब इसको कोई release करता है तो क्या होगा कि यह जो यहां पर हमने लिखा हुआ ना t1 मतलब timer t1 reset जो हमने यहां कर रहा था इसमें हम timer t2 reset करेंगे हम इसमें timer t1 reset नहीं करेंगे जो t1 set है वो t1 ही set रहेगा और यदि यह k1 लिखा हुआ तो इसको हम k10 लिखा तो इसको हम k9 कर देंगे ठीक है और एक बार मैं करता हूं y2 से मतलब x2 जब on होता है तब y2 से ही reset होगा y1 reset नहीं होगा तो यह x2 वाला ओन होगा तो फिर यहां से reset होगा यह वाला ओन ही रहेगा ठीक है तो इसी तरह से हमको सारे block बनाने पड़ेंगे और x2 के बाद में x10 sorry zero a तक हमको यहां पर शायद यूज करना है ना इन के बाद में x0 a तक सारे यूज करना है ठीक है तो एक बार मैं जल्दी से यह copy करके paste करूँगा और तो यह पेस्ट किया पेस्ट किया पेस्ट किया ठीक है बहुत हो गए देखते हैं कहां तक हुआ है x1 x2 का दो मैंने कर दिया था y2 ना x3 से हम editing चालू करते हैं यह हमने लिखा x3 यदि कोई emergency x3 को reset करता है तो timer number t3 से reset होना चाहिए st3 से ही reset होना चाहिए two तक के off energy और k8 कर देंगे क्योंकि उसके बाद के timer जो है आठी बचे हुए रहते हैं ना उसके साथ उसको मिला के है ना तो यहां पर भी हम k8 कर देंगे और यह y2 था तो मतलब y3 से reset करना है अब हमको y2 को भी reset नहीं करना है अब यह x3 था अब इसको x4 कर देंगे ठीक है और यह के 7 करना पड़ेगा यहां st4 करना पड़ेगा ठीक है और इसमें भी हमको k7 करना पड़ेगा और y4 करना पड़ेगा ठीक है तो यह y3 तक on रहेंगे और फिर उसके बाद के off हो जाएंगे तो यह x5 लिखा और 6 7 के बाद में यहां लिखा k6 और इसको 4 यूज़ कर लिया था अब मैं को यूज़ करना पड़ेगा 5 और यहां पर भी 6 और 5 यूज़ करना था तो k6 लिखा यहां 5 लिखा ठीक है प्रेक्टिकली जब HMI पे हम देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ आगा ना यहां st5 था तो इसको हम st6 यूज़ करेंगे ठीक है st6 के बाद के सारे यूज़ होने चाहिए और के यहां पर कितना करना पड़ेगा के 5 करना पड़ेगा के 6 था तो हां के 5 करना पड़ेगा ठीक है और अब इसको भी हम के 5 करते हैं और उसको करते हैं वाई 6 ठीक है यह भी 6 था यह भी 6 यह अब यह हो गया 7 तो लिखा लडी एक 7 और इसको मैं लिखता हूं ST7 और K4 हो जाएगा ना यह K4 हुआ और यह हुआ ST7 ठीक है यहां पर भी Y7 हो जाएगा और यह हो जाएगा K4 और यह हो गया 7 ठीक है और 7 के बाद इसमें 8 इंटर किया और इसमें भी Y8 ओन करना है ओके 3 ओन करना पड़ेगा मतलब 3 का मतलब आठ नो दस ST8 यहां पर भी 3 किया और यहां पर 8 किया ठीक है और इसको करेंगे X9 और यहां पर ST9 और K2 आएगा ना तो K2 आया और यहां पर आया ST9 इंटर किया और इसमें आएगा K2 और यहां आएगा Y9 ठीक है नाइन आया अब X9 के बाद X0 A 0 A ठीक है X0 A से T9 था ना तो हमने ST10 यूज़ किया था यहां तो K1 लिख लिएते हैं टाइमर हम ST10 reset करेंगे रिटेंटिव टाइमर को ही reset करना है और यह वाइन था तो अब इसको हमको करना पड़ेगा वाइजिरो ए तो के वन लिखा और लिखा वाई यह जिरो ए ठीक है ब्लोक रिसेट यह सारे हमारे ब्लोक रिसेट होगा है अब इसको एक काम करते कंपाइल करके रिबल डाल कर लेते हैं ठीक है और यह प्रोग्राम बन गया है लेकिन इसमें थोड़े से और कुछ करेक्शन रहेंगे वह मैं आपको लाइव जब HMI पर चल अब यह प्रोग्राम जो है हमारा ओनलाइन हो चुका है ठीक है यह प्रोग्राम जब ओनलाइन हुआ है तो एक बार इस HMI को भी ओनलाइन करते क्योंकि इसके सारे जो बीट थे वह मैंने सेम यूज़ करें ना तो मैं यहां से इसको करता हूँ एक बार और ओनलाइना देख तो इमर्जन्सी अलार्म के ब्लिंग होने का कारण है कि कहीं नहीं कहीं लाइन में कोई आप यहां पर से ओपन आ है ना हमने यहां पर रिलीस करना पड़ेगा अभी सारी emergency प्रेस करी हुए ठीक है अब यह सारी कर दी एक और बची एकस जीरो एकस जीरो यह वाली main emergency देखो यह भी प्रेस कर दिया ना उसके बाद भी यह जो alarm है यह एम फॉर से मैंने जनरेट किया हुए है आपर है ना हमाई मैं आपको मैं बता दूँगा थोड़ी दिर मैं त हो गया है ठीक है अब हमारी cycle start होने के लिए ready है इसमें और भी कुछ corrections हैं देखिए पहले तो start करता हूँ देखो यह सब कुछ एक बार में ही start हो गया है क्योंकि process का जो time है वो zero डला हुआ है ठीक है और यहां पर भी आप देखो तो time zero डला होगा ना तो देखो मैं stop करता फिर zero हो गया अब process का time time में डालता हूँ पांच पांच डाला पांच का मतलब पॉइंट five second ठीक है अब देखो कि पॉइंट five second के बाद सारे ओन हो रहे है ठीक है पॉइंट five second के बाद में सारे ओफ होने चीए है पॉइंट five second के बाद में जो सारे ओन हो रहे है और अगर cycle running के दुरान में किसी एक emergency को प्रेस करता हूं मतलब पांच नंबर को तो पांच के बाद के देख़ो भी सारे ओफ होगा है क्योंकि पांच नंबर का जो ब्लोक रिसेट है मैं आपको यहाँ पर बताया है कि जो पांच नंबर है यहां पर आप देखो यह थे पांच नंबर दो X5 ओन और यह साब ओन तो इससे क्या हुआ इसदिए five और वाइफ और इसके बाद के ये प्लस इसके बाद के 8 है भी जो भी में वह रिसेट हो गाई ठीए आप इसमें भी देखो गये ने टाइमर में तो यह ists95 जेखो यह ना इसमें पांच दलावा है और यह जैसे ही off होता है यहां के सारी वेलिई दखो आप बाकी जो टाइमर है उनकी वेलिई जीरो जाती है ठीक्श हो बाकी सारे टामर की वेलिई जी जीरो है लेकि उसके पहले की जो वेल्यू है वो जीरो नहीं है था तो होगा क्या कि येदि मैं इस emergency को release करके alarm को को reset करूआ सोरी देखिए अब यहां पर एक चीज़ हो रहे हैं आपकी सिखने लायग कि emergency को मैं एक बार तीर नंबर पर प्रेस करता हूं ठीक है चार नंबर पर प्रेस करता हूं और emergency को जैसे ही release करूं तब वो program on नहीं होना चाहिए अभी क्या हो रहा है program on हो रहा है alarm भी show हो रहा है program भी ओन हो रहा है तो भाई यह तो गलत है ठीक है एक बार यहां से देख लेते हैं चलो यह देखिए ओफ हो गए सारे emergency को जैसे release करा cycle होना हो गया ऐसा नहीं होना चाहिए हम को क्या करना है कि emergency के release करने के बाद भी जब तब तक अलारम reset नहीं हो. तब तक cycle नहीं चलना चाहिए है. ठीक है? तो आप हम देखते हैं कि alarm के लिए हमने क्या रिश्किया है और उसके reset के लिए हमने क्या रिश्किया ठीक है तो देखिया जो main cham आई यह है. यह वाली है. देखो. alarm को blink कर रहा है? M4 से blink कर रहा है ठीक है और reset हो रहा है M5 से तो जब तक हम M5 को प्रेस ना करें तब तक यह cycle automatically फिर से चलने नीच चाहिए मैं एक बार फिर से आपको प्रोलम बता देता हूं मैं यहां पर थोड़ी से चाहता हो गई है देखिए जब मैं emergency को प्रेस करता हूं है ना तो सारी बंद हो जाती है और alarm तो शो हो ही रहा है रिलीज्य करने के बाद alarm भी शोफ रहा है लेकिन cycle चालू होई तो यह थोड़ा सा गरबण है तो हमको क्या करना है कि जब alarm शो हो तब साइक fa is चालूं नहीं होना चाहिए है ना जब यह alarm शो हो तब हमारे जो timer यह ऑन नहीं होने चाहिए तो अब टाइमर अगर नहीं हो तो क्या हो इसका जो NC contact है वो हम यहां पर यूज कर लेंगे अगर वो एन होगा तो फिर कोई भी टाइमर नहीं होगा है ना कैसे यूज करेंगे देखे पहले यह देखो आप ना अभी यहां पर आप देखोगे सबसे उपर M4 है ना M20 तो लास्ट वाल कई देगा तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर यू देना बंद कर देगा या अभी Сейчас नहीं बन करेंगा देखो यह अलाम रीशेट या M5 को किया M5 प्रेस किया beth이 नहीं समीक होगे से फिर इसको इसको सप्लाइस लिगा कि किसी भी इमर्जंसी को आउन करने के बाद jeemन सारे टाइमर के साथ मैं यहां पर क्या लिखूँगा मैं यहां पर एल डी आई और इस पेस लिखा M4 ठीक है इंटर करता हूँ और इसी को कोपी किया इस टाइमर के साथ पेस्ट किया इस टाइमर के साथ पेस्ट किया इस टाइमर के साथ पेस्ट किया यहां भी पेस्ट करता ह हूं यहां भी पेस्ट करूंगा यहां भी पेस्ट करूँंगा और यहां भी इसको में पेसि कर दूह है कि अब देखिए इसको मैंने ओनानलाइन प्रोग्राम चंज्ज्ज किया और यहां से किया, यस ठीक है यह हो गया हमारा प्रोग्राम चेंज अब क्या होता है एक बार हम समझते हैं देखिए कहीं का भी एक जगे का इमर्जनसी प्रेस करता हूं मालो में यहां का प्रेस करता हूं तो यह सारे ओफ हो जाते हैं ठीक है क्योंकि होता क्या है यह देखिए अब Remel facing और स्वंस्वें गाद कर को भूए है45 के बाद का यहां का चे था को फ्रैस के लिए होए तो और स्षय नंबर तक कर से क्या है सारे टाइमर की वैल्यू दन श्रय होगा काही है आने श्रया सारे सब्कार्ण की घंड है तो जब इसको ओन करूंगा तो ये तो timer अल्रडी ओन है अब यहां से cycle चाल होगा देखे यह reset किया, अब देखो पहले से ओन थे, यह cycle यहां से चाल हुई, ठीक है, एक बरोग दो समझते हैं, दो नंबर से मैंने reset किया, सारा reset हो गया, off कर दिया, सारा कुछ off है, alarm reset किया, अब दो अजित होती है, अगर पांच नंबर से बंद करता हूँ तो पांच के बाद के सारे बंद होते है, тебе इसे ही reset करता हूँ तो cycle यहीं से चालू पकशे होती है, है ना मंचने कीश चाइश करतें देखोँ stop ऐसे होती है या न यहाँ पर देखिया ठीक है? स्टार्ट करूँगा तो जो time डला है, उसके नहीं हसोब से start होगी । start होई, ठीक है? stop करूँगा, तो जो time डला है उसके हसोब से stop को ठीक है? अभी आप its time को notice करो, को अब में पांच की जगे क्या करता हूं दस कर देता हूं मनलब एक सेकंड का टाइम डाल दें अब स्टर्ड करते हैं क्या होगा ठैके एक सेकंड की बाइख यह इसको मैंने कर दिया स्टो कि अब इस timer को में फिर से 20 करता हूं मैं सिर्फ मैं आपको यह बताना चाहरा हूं कि हम टाइम को चेंजे कर सकते देखिए अब में 20 करता हूं दो सेकंड बाद वान होगा देखो हमां आओ बीच में अगर मैं टाइम करेंज़् कर देता हूँ क्या होता है देखिए-पंच किया जैसे इंटर करूं मतलब जेसे भी जैसे-भी अगर टाइम हम चेंज्ज 남 zur देंगे तो क्या होगा क्यों कैसका warfare व्र 400 यूज़ करी हुई है और इस SM 400 से क्या है कि एक वेल्यू होती है और वो continue होती रहती है अगर हम कोई भी चेंज करेंगे ना एफ डी जिरो के अंदर तो तुरंत डी वन के अंतर मूव हो जाएगा और डी वन के साथ साथ में डी 20 तक यूज़ जाएगा और मूव हो जाएगा क्योंकि हमने यह पर के 20 यूज़ किया हुआ ठीक है अब हम थोड़ा सा SMI के बारे में detail में समझते है सोरी उससे पहले एक चीज़ और दखो manual start किया stop किया यहां से stop होता है ठीक है चार नंबर को start किया यहां से चार नंबर को stop किया यहां से ठीक है आठ नंबर को start किया यहां से आठ नंबर को stop किया यहां से ठीक है अब क्या है यहां पर आप देखो मैं आपको बता देता हूँ पहले हम Y4 और Y5 को देखते हैं ठी मतलब M4 देखो M4 ओन किया M4 का मतलब manual bit में हमने M24 यूज़ किया हुआ है आप यहां पर देखोगा ना एच्छे माई में M24 on के लिए M34 off के लिए ठीक है तो 24 जो manual on कर रहा है हम को total cool मिला के इस तक supply जानी चाहिए जाए मैनुवल में जाए जाए आटो जाए है ना सेट तक तो सेट तक M14 तो आटो से जाता है M24 मैनुवल से जाता है अब reset किस से होगा M34 से देखिए यह reset हो गया तो यह reset हो ठीक है यहां पर एक बात हो समझने लाइक यह है कि यदि हमने इसको start किया हुआ है और इसी के साथ में इसको stop कर देंगे तो क्या होगा देखो जैसे ही मैं stop करूँगा तो reset हो जाएगा क्योंकि जो PLC है वो reset को parity देता है मैंने बहुत सारे वीडियो हुआ है और stop भी क्या हुआ है थो PLC's stop को ही मतलब reset को ही P parity देता है ठीक है तो यह manual का भी हमारा सारा चल अब हमारा सारा चल गया है शुरी यह on किया его खिए यहां से off किया यह से अच आप देखिए एक चीज्ज़ गोर आठे चाड़ करताँ यह आटो स्टार्ट किया स्टार्ट तो कर नहीं सकते है क्योंकि स्टार्ट अल्रेड़ी स्टॉप कर सकते हैं स्टॉप किया देखो स्टॉप हो गया लेकिन इसको जैसे ही मैं आफ करूँगा तो तुरंट हो जागा क्योंकि आटो साइकल स्टार्ट है आटो साइकल के जो कमा जैसे ही यह cut off होता है तो M12 से तुरंट supply जिली जाएगा ना क्योंकि वह supply जा रही यह continue ना तो उसने reset को purity दी है इसलिए वह बंद हो गया लेकिन cycle अगर start है तो इस समय पर क्या होगा कि फिर जैसे यह off करेंगे तो तुरंट आफ हो जाएगा ठीक तो यह तो होगे हमारा इसमें हमाई का अब हम यह हमने यह बनाई कैसे है या यह blink कैसे कर रहा है वह देखते हैं देखो है यह main emergency दबाया सारा बंद हो गया और और यह जो अलारा में यह टूरह आप देखिए सबसे पहले जो आउट्पुट ए आप किसी भी एक आउटपुट पर क्लिक करो डबल क्लिक on के लिए और के लिए टीक है ओन के लिए मैंने m2 on aut के लिए m2 off और output के लिए मैं नहीं 1 強 इर्वी ऑन के लिए red color excited तो यह सब में सेम कोपी है आप सब में यह डाल सकते हों इमर्जिंसी के लिए मैंने क्या यूज किया है वो देखिया इमर्जेंसी के लिए मैंने अल्टरनेट यूज किया मतलब इमर्जेंसी प्रेस कर दिया तो फिर उसको रिलीस भी करना पड़ेगा लेकिन यहां पर आप देखोगे तो मैंने एक अलग इंस्रेक्शन यूज किया बीट ऑन आफ यहां पर एक्स जिरो जिरो टू यह वाली सेम एक्स-जरो-जरो टू क्यों यूस करी हुँ हो दिखिया अग्बर इसका मैं आपको सिमुलेशन बताता हूँ यह देखो ठीक है अगर मैं इसको ऑन करता हूँ तो देखो यह वाली रेड हो गई है ना यह रेड हो गई है इसको आफ करूंगा तो दुखो यही वाली ग्रिन तो इसके जगे हम यहां भी यूज करेंगो तो आप देखोए यह ग्रेन हो गया मतलब भी ओन किया हुआ है यह अपने को डारेक्ट ली बता चले जाता कि यह वाला ओन किया हुआ है ना तो यह यहां पर उसके लिए क्या करना है हमको बीट ओन उफ यूज करना देखो विन कि यूज किया एक्स जीड़ो फॉर के साल जीड़ो फॉर और जितने भी थे वह सारी अल्टर्णेट यूज करestion पकॉल अरफ कि अलावा जो मोटर के हमारे बटन है ठीक है मैनer लबटन तो मोटर के जो बटन है वह भी सारे अल्टर्णेट ही दिसक करे हैं और आप यहां और वगेरा और यह सारी चीज़ आपको पताईए स्टाइल में आप जाओ को तो इस तरह से मैंने इसकी कमेंट डाली भी ठीक है और अब आपको मैं एक चीज़ और इसमें बता देता हूं यह ब्लिंक ठीक है यह वाला देखो है ना इमर्जंसी अलार्म ब्लिंक क्यों कर रहा रिफ्रेंश करते हैं dirt तेखो कितनी फास्ट पिलिंक का रहा है तो शेफ भी कर रहा है टेक्श्ट भी कर रहा है इसमें आप जभी गृण होता है ना उस समय कुछ भी Stunden दिकआयनी देताय ठीक है तो यह इसकी speed जो है थोड़ी fast होगे अगर इसकी speed को कम करना है तो हमको यहाँ पर medium कर सकते हैं low कर सकते है on में ही आएगा यह off में नहीं आएगा ठीक है तो high किया वाथ है इसको में medium कर देता हो यह फिर low करता हो और shape only मतलब emergency alarm सिर्फ लिखा हुआ रहेगा और यह वाला जो है ब्लिंक करता रहेगा कलर सिर्फ ठीक है अब एक बार इसको देखे रिफ्रेश करते है ब्लिंक का भी मैंने पहले वैसे जो टाइमर है अपना शायद फोर वे जो लाइट है हमारी वो उसके लिए जो ब्लिंक किया था उसके म हम यहां से करेंगे ठीक है या लाउम डी सेट हो गया शोरी अभी अलांने सैट क्यों हुआ अब करता हूँ ठीक है अब यह आलां में पूर्बूमी प्रवाइड करिए यह उसमें सारा कुछ दिया हुआ हुए लेकिन आप यहाँ पर देखोगे ठीक है नियुमेरिकल डिस् करना क्योंकि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं इन्पुट्ट दे만े इखा यहाँ पर देखु कि इस पर मैं डबल क्लिक करता हू और यहाँ तो है ना तो यहाँ से अब एहाँ साथ कर सकते है निउमेरीकल इन्पुट एड़ किया और ड्रौव करके उस पर करोगा तो इस प्रेका दिखाई देगा ठीए अब यह प्रीवियो मतलब यह जब आउन रहेगा तब क्या दिखाई देना चाहिए जब पावर ओफ होके ओन होती तब यहां पर जिरो दिखाई देते तो इसलिए मैं जिरो डाला हुआ ठीए और इसकी डिजिट रेंज कितनी दिखाई देनी अपने को 99 तक मैंने यहां पर दिखाई वाइस की डिजिट बतलब आपको यदि पांच सो भी करना डाइमर की वैलिए तो फिर आपको यह रेंज बढ़ानी पड़ेगी तो अभी तो मैंने यहां पर क्यूंकि हमको सिफ दस सेकंड से कम के अंदर ही देखना था तो जिरो लिखना है ठीकिए यदि डीजिरो लिख दिया तो यह वाली जो वैल्यू है यह डायक्ट डीजिरो में चली जाएगी ठीक है और जिजिरो से हमने SM4400 हैजिए तो डी जिरो से D1 और K20 सब सबमें एक साथ में वैल्यू मूव जाएगी तो दोस्तों आज के लिए इतन कि यार वो वाली चीज भी एड़ करना चाहिए या और एसे कुछ लेसंस एड़ करने चाहिए तो आप मुझे वाटसएप पर सजेशन दे सकते हैं और या फिर मुझे आप कमेंट भी कर सकते हैं ठीक है ना तो उनके उपर भी मैं नेक्स टाइम पर वीडियो बना के आपको ज झाल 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 झाल